कुछ ऐसी अफवाहें उसके बाद फैलने लग गई कि यार kuldeep sharma को छुरा मार दिया यार। हाँ, मेरा एक दोस्त है वो बताता कि यार kuldeep sharma, नहीं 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 यार kuldeep sharma नहीं सुना यार, कुछ गाता है ये। पर एक बात है भाई, जब वो गाता है ना तो यहाँ लगती है। आज से 24 साल पहले बहुत शराब पिया करता था, मुझे 2 बोतल शराब पिला दी जाती थी और प्रोग्राम करवा दिया जाता था। मैं कई बार तो स्टेज से गिर जाता था गाते गाते। शोहरत पचाने के लिए भी बड़ी ताकत चाहिए। गुरु ने बताया तन मन धन इस परमपिता परमात्मा का है। कोई अच्छा गाता है वो नहीं गाता है, गाने वाला कोई और बैठा है। 2007 में जब मेरी शादी हुई उसके बाद ही मैं स्टार बना हूँ। वाइफ का बहुत बड़ा हाथ होता है। जैसे ही छ-, छक्का धोनी ने मारा तो पीछे वो गाना शुरू, टन, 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 मैंने बोला यार देखो क्या मजा आया यार।
कुलदीप भाई एक बात पूछूं आपसे, आप पहली बात तो नाराज मत होना, इतना सोना आपने अपने ऊपर ये पहन रखा है, कभी डर नहीं लगता है यार?
जी।
The Himachali Podcast.
नमस्ते, मैं updesh और आप देख रहे हैं the himachali podcast और ये है एपिसोड 22। एपिसोड 22 में हमें ज्वाइन किया है एक खास गेस्ट ने, nati king kuldeep sharma इनका नाम है और लगभग 30 साल पहले इन्होंने आकाशवाणी से गाना शुरू किया था जब ये 16 साल की उम्र इनकी थी और 1996 में इनकी पहली ऑडियो कैसेट रिलीज हुई थी और तब से लेकर आज तक ये हम सभी हिमाचल वासियों को एंटरटेन करते आ रहे हैं। कुलदीप भाई का जलवा ऐसा है कि वो हिमाचल का कोई भी कोना क्यों ना हो, चाहे बिलासपुर हो, कांगड़ा हो, हमीरपुर, कुल्लू, मंडी, शिमला, ऊना, हर जगह इनकी नाटियां बजती हैं और शादी ब्याह कोई भी फंक्शन हो, इनकी नाटियों के बिना अधूरा सा लगता है। कुलदीप भाई ने अपनी जर्नी हमारे साथ इस podcast एपिसोड में शेयर करी है, जो कि आपको ज़रूर देखनी चाहिए। आप जल्दी से जाके इस एपिसोड को देखिए और हमारे नए यूट्यूब चैनल thp clips को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। Kuldeep ji, welcome to the Himachali podcast.
Thank you, thank you.
Finally आपके दर्शन हुए हमें।
जी।
जब से ये podcast शुरू किया है तो एक लिस्ट बनती है हमारी कि भाई किन किन को इनवाइट करना है।
जी।
उस लिस्ट पे आपका नाम टॉप पे था एंड बड़ी इच्छा थी कि आपसे मिला जाए, आपसे बैठ के बातें की जाए। और मैं अपनी ऑडियंस को पहले बता दूं, ये podcast अगर लंबा हो तो मैं उस चीज़ में कुछ नहीं कह सकता क्योंकि इतनी बातें हैं करने के लिए। थोड़ा सा आराम से बैठ के इस podcast को एंजॉय कीजिएगा एंड शुरू करते हैं। कुलदीप जी, ये जो podcast के एपिसोड्स हैं अभी, इनमें हम आर्टिस्ट के बारे में जान रहे हैं, उनके सफ़र के बारे में। अभी हमारा वो वाला दौर चल रहा है, तो हम चाहते हैं कि आप अपने बारे में थोड़ा सा हमें शुरू से शुरुआत करें, बताएं कहाँ से सफ़र की शुरुआत हुई, सो that कि बहुत सारी ऑडियंस जो हमारी है उनको आपके बारे में डिटेल में पता चले।
हाँ बिल्कुल updesh जी, सबसे पहले तो मैं आपकी सभी ऑडियंस को नमन करता हूँ और मैं आपके काफ़ी एपिसोड देखे हैं। बहुत अच्छा आपने मतलब एक पूरे हिमाचल में एक बहुत अच्छा स्टैंडर्ड मेंटेन किया है। बहुत अच्छा आपके एपिसोड को देख के लगता है और ये हमारे हिमाचल प्रदेश के कल्चर के लिए भी बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जिन कलाकारों को लोग नहीं जानते हैं उनको भी आपके माध्यम से लोगों ने, आपके ब्रॉडकास्ट के माध्यम से लोग जान रहे हैं पूरे प्रदेश और पूरे प्रदेश से बाहर भी। अगर मैं अपनी बात करूं तो मैं बहुत छोटा था जब मुझे गाने का शौक़ पैदा हुआ। मैं एक छोटे से गांव धमांदरी पटरोग से हूँ, तहसील ठियोग, जिला शिमला से हूँ। तो मेरे माता स्वर्गीय बेगी देवी शर्मा Himachal Pradesh All India Radio के बहुत अच्छे कलाकार थे और मेरे पापा जो थे वो एक थिएटर के आर्टिस्ट थे। आ, तो उनको देख देख कर मुझे शौक़ पैदा होता था कि मैं कुछ इनकी तरह बनूं और माता की तरह गाना गाऊं। तो जब उनको देखता था तो मुझे भी गाने का शौक़ पैदा हुआ। तो updesh जी मैं आपको बताऊं कि सबसे पहले धर्मशाला में मैं पढ़ा करता था, मेरे मदर वहाँ नौकरी किया करते थे। तो पहली बार जब मैं अपनी सेवन्थ क्लास में पढ़ता था तो वहाँ से मैंने पहली बार अपना गाना एक गाया स्कूल में।
कौन सा?
तो वो एक ट्रेडिशनल सॉन्ग है, आपको मैं वो दो लाइनें उसकी सुनाता हूँ। बोलो तेरी शांगरी कुड़वारी देइए, ठंडे पानी रा नाला बलिए, एक ही हाथों दे दूधरे लटड़े, दूजे हाथों दा छता बलिए। तो ये गाना मुझे बड़ा पसंद था, मैंने सुना था ये। तो मैंने पहली बार जब ये अपने स्कूल के प्रोग्राम में गाया तो इतना प्यार मुझे टीचर्स का मिला, बच्चों का मिला वहाँ पे, और मुझे इनाम के तौर पे updesh जी एक कॉपी और पेंसिल मिला। मेरे लिए वो ज़िंदगी का बहुत बड़ा सम्मान था, बहुत बड़ा अवार्ड था। तो बड़ा वहाँ से फिर वो शुरू हुआ, मेरा कॉन्फिडेंस बना कि नहीं मैं गा सकता हूँ। तो जब भी फिर वो वो दौर ऐसा हुआ करता था कि शनिवार वाले दिन बाल सभा का आयोजन होता था, तो मैं हर बाल सभा में वहाँ पे गाना गाता था। जब तक मैं नाइन्थ में पहुँचा तब तक तो मैं बहुत अच्छा कलाकार बन चुका था अपनी नज़रों में। <laughs> तो आ, मतलब उसके बाद फिर मैंने स्टेज पे, फिर मैं मशोबरा स्कूल में आ गया, तो वहाँ फिर मैंने अपना एक सीपी फेयर होता है, वहाँ मैंने पहली बार कम से कम तीन चार हज़ार लोगों के सामने, मंत्री जी उस टाइम रूपदास कश्यप जी होते थे वहाँ पे, तो उनके सामने मैंने स्कूल की तरफ से परफॉर्म किया। वो इतना बड़ा हिट प्रोग्राम मेरा हुआ कि बड़ा प्यार लोगों ने किया। उसके बाद मेरा नाम फिर स्कूल में सिंगर पड़ गया जी।
सिंगर?
हाँ, सिंगर ही बोलते थे, ये सिंगर। तो उसके बाद फिर वो जर्नी वहाँ से शुरू हुई। फिर मैंने छोटी सी उम्र में, 16 साल की उम्र में मेरी माता मुझे आकाशवाणी शिमला ले गए। तो वहाँ एक एज होती है 18 साल की। तो updesh जी मैंने वहाँ इतना परमात्मा की कृपा से, मेरी क्या औकात है, मैंने परमात्मा की कृपा से इतना अच्छा वहाँ पे गाया कि उन्होंने बोला कि यार इसको इमीडिएट रिकॉर्ड करो। तो 16 साल का जब मैं था प्लस वन में मैं पढ़ा करता था, प्लस टू में यहाँ पे संजोली स्कूल में, तो धारा रे गीत एक कार्यक्रम आता है सात पचास पे, तो उसमें मेरे तीन गा, गाने चले। तो वो मतलब ये समझो कि मैं सबसे छोटी उम्र का कलाकार था जो एक स्कूल में पढ़ने वाला बच्चा All India Radio से गा रहा है। तो ये मेरी शुरुआत इस क्षेत्र।
क्या बात है। I guess आप ए I R approved artist भी हैं।
हाँ हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी।
uh, कौन सा ग्रेडिंग है?
उसके बाद मैंने फिर जो नौ दस गाने मैंने गाए, उसके बाद फिर मैंने दोबारा ऑडिशन के लिए बुलाते हैं वो पाँच साल के बाद। मैंने दस साल वहाँ से लगातार पंद्रह साल मैंने गाया, उसके बाद फिर मैंने अब वहाँ जाना बंद कर दिया, मैं काफ़ी टाइम से नहीं गया।
ओके, थोड़ा पीछे ले जाता हूँ आपको।
जी।
मैं आपका अभी एक वीडियो देख रहा था, बड़े इमोशनल रखे थे आप उसमें।
जी।
लाइव आप गा रहे थे और आपका एक गाना है, ऑल्दो बाद में उसके बारे में जिक्र डिटेल में करेंगे। अम्मा, कैसा रिलेशन था मदर के साथ?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ। मदर के साथ तो ये मान के चलो कि बस माता तो माता ही होती है, क्योंकि ज़िंदगी में माँ से बड़ा तो हम किसी का मतलब बोलते हैं कि माता का ऋण कभी चुकाया नहीं जा सकता। तो माता से तो ये आपको लगता है कि जो मेरी स्वर्गीय मा, माता, क्योंकि मेरे पास दो माताएं हैं। हम मेरे घर की अगर मैं स्टोरी बताऊं आपको कि मेरे पापा ने जो मेरे पहले मदर है, जो जिनसे मैंने गाना सीखा, उनके पास बच्चे नहीं हुए काफ़ी साल, तो उन्होंने मेरे पापा की दूसरी शादी करवाई, फिर हम पैदा हुए। तीन भाई बहन हैं हम। एक तो जो मेरी सिस्टर है छोटी, वो सिंगर है सरला दांगी, जिनका गाना पिंक प्लाजो है, वो मेरी रियल सिस्टर है। तो उस माँ ने हमारे लिए मतलब ये सोचो कि कौन, मतलब आप मान सकते हो कि दूसरी लेडीज़ को कौन लेके आता, वो इसलिए कि उनके पास बच्चे नहीं हुए, तो वो चाहते थे कि मेरे पति की जो औलाद है वो अपनी हो।
पंच।
हालांकि उन्होंने एक गोद भी लिया था बच्चा, एक साल वो बच्चा उनके पास रहा, पर जो उनके पेरेंट्स थे उन्होंने फिर वो बच्चा वापस ले लिया। पर फिर उन्होंने, updesh जी मैं बताऊं आपको कि उस माँ ने मुझे नाम भी पांच साल पहले दे दिया था। अपने सेब की पेटियां होती थी, आपको पता है, पहले वो लकड़ी वाली आती थी, फिर वो आ, क्या बोलते हैं उसको, मैं भूल गया नाम, जो छप्पा जो लग, ठप्पा जो लगता है, उसमें उन्होंने उस टाइम लिख दिया था kuldeep sharma.
राइट।
अब देखिए उन्होंने मेरा पांच साल पहले से ही नामकरण कर दिया था कि बेटा होगा, उसका नाम हम कुलदीप रखेंगे। देखिए अब एक सोच देखिए। तो बस उन्होंने जब शादी करवाई तो उसके बाद मैं पैदा हो गया। तो फिर मैं उन्हीं को माँ मानता था, जो तो मेरे मदर है वो अब जाके वो साठ साल के हुए, बहुत छोटी उम्र के थे उनसे शादी। उनको तो मैं आ, मैं जानता ही नहीं था, उनको तो मैं नाम से पुकारता था।
अच्छा।
हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। मैं सोचता था कि यही मेरी माँ है। तो फिर उनसे ही संगीत की शिक्षा भी मिली, गाने भी उनसे, उनको देख के। और मेरे ज़िंदगी का मैं आपको बताऊं, जब मैंने पहला अपना ज़िंदगी का गाना गाया तो वो भी मैं अपने आप को सौभाग्यशाली मानता हूँ कि मैंने माँ का गाना गाया।
अम्मा, क्या बात है।
हाँ जी, वो मैं दो लाइनें आपको सुनाता हूँ। सुपने दी मिली बोलो आमिया तू मेरी है, सुपने दी मिली बोलो आमिया तू मेरी है, बेगी बुरो लागो तेरो आज, जीव दिए बोले थी तू झालो आगे रुएला, बातों सोची निकली से आ, थियो के तो सुर गो तो तेरी थुगवाड़ी दो, बाकी ये झूठा संसार, सुपने दा खाना थिया तेरे हाथे टुकड़ा। तो ये गाना था जी वो,
क्या बात है, क्या बात है, बहुत
ये मैंने जिंदगी का पहला ही मेरा गाना था और एस डी कश्यप जी ने इसका म्यूजिक दिया था।
यहाँ पे आते हैं अब।
जी जी।
बहुत ही मैंने कुछ टाइम पहले डिस्कवर किया था गाना एक ये, आप, आप जानते हैं राजीव राजा आए थे यहाँ पे, तो उन्होंने भी ये गाना गाया था और उन्होंने बताया था, फिर मैंने ओरिजिनल सुना और तब से मुझे बहुत बहुत पसंद आया ये वाला गाना आपका।
जी। हाँ जी, हाँ जी। जी। जी जी जी। जी जी।
आप सबसे पहले आपने, आप बता रहे हो कश्यप जी ने आपकी रिकॉर्डिंग करी है, तो ये कैसे हुआ?
जी जी। हाँ बिल्कुल हुआ ऐसे कि मैं अब आपको बताऊं, फिर जब उसके बाद जब मैं प्लस वन में जब पढ़ा करता था तो मैंने गाना मेरा हिट हो गया, प्रोग्राम भी मुझे उस समय क्या होता था कि मुजरे वाले प्रोग्राम होते थे, महफिल वाले, बाजे तबले ढोलक पे, ये स्टेज तो बाद में शुरू हुए। तो मैंने फिर आर्टिस्टों के साथ जाना शुरू कर दिया वो, और पेमेंट उस टाइम मिलती थी दो सौ रुपये, वो दो सौ भी हमारे लिए बहुत ज़्यादा होते थे, बहुत बहुत बड़ी पेमेंट थी वो। तो क्या हो गया कि पढ़ाई से ध्यान मेरा नहीं लगा। मैं स्टेज पे भी हर बार कहता हूँ कि यार चलो kuldeep sharma की नैया तो पार लग गई, पर जो मैं ये इंटरव्यू देता हूँ हर मंच पे बोलता हूँ कि यार मैं प्लस टू में तीन बार फेल हूँ, पर इससे ये शिक्षा किसी ने मत लेना कि kuldeep sharma भी यार इतना बड़ा सिंगर बन गया, अब ये तो बारहवीं में तीन बार फेल हो गया। मैं इसलिए बोलता हूँ कि ये मेरी नैया नाटियों ने पूरी पार लगा दी, पर जो मैं बिना, जो मैं नहीं पढ़ पाया हूँ, जो उसके खमियाजे जो मुझे भुगतने पड़ते हैं, वो बड़ी दिक्कत आती है। तो क्या हुआ कि मैंने जब मैं प्लस वन में पढ़ता था तो वो गाने इतने हिट हो गए कि आकाशवाणी शिमला से तो एक नाम बन गया, प्रोग्राम शुरू हो गए। हुआ updesh भाई कि प्लस वन में तो टीचरों ने मुझे पास कर दिया, बड़ा प्यार करते थे मुझे टीचर। प्लस टू में तो बोर्ड का एग्जाम था, मैं प्लस टू में तीन बार लगातार फेल हुआ। उसके बाद टीचरों ने हाथ जोड़ दिए। हिस्ट्री वाले मेरे सर है, वो अब रिटायर हो गए, उनका नाम बोलते थे उनको धौलटा जी।
क्या नाम है?
तो उन्होंने मुझे बोला कि कुलदीप बेटा अब तू यार छोड़, तू ढोलकी बजा, तेरे तू ढोलकी बजा। तो देखिए updesh जी, उसके पाँच सात साल के बाद वो मुझे मिलते हैं जब मेरी दस बारह कैसेट्स आ गई थी, तो वो मुझे गले लगाते हैं और उन्होंने मुझे बोला कि कुलदीप यार तेरी ढोलकी बज गई भाई। तो वो, वो क्षण भी मेरे लिए बहुत, मतलब एक कहूँ कि वो एक बड़ा मतलब बोलते कि प्राउड फील करने वाले थे कि वो टीचर ने जिसने मुझे मतलब प्यार प्यार में ताना भी मारा था तो प्यार प्यार में वो गले भी लगाया। तो पढ़ाई उसके बाद रह गई और टीचरों ने हाथ जोड़े, बोलते बेटा कुछ आप कुछ करो। और मैं updesh जी आपको बताऊं कि उस समय इतना डिप्रेशन में चला गया था, मैं क्या करूं यार, क्योंकि आपको पता है कि उस समय हमारा Himachal का कल्चर इतना बड़ा लेवल पे नहीं था। प्रोग्राम भी अगर आर्टिस्ट को किसी को मिलते थे पाँच मिनट का कार्यक्रम मिलता था और पंद्रह सौ रुपये पेमेंट होती थी। तो ये मैं कर रहा हूँ जी 96 95 की बात कर रहा हूँ मैं ये आपको।
आप बात कर रहे हैं कौन से ईयर की?
उसके बाद फिर मैं जी कश्यप साहब के पास चला गया, एस टी कश्यप जी के पास। और वो उस समय क्या हुआ कि गुरुजी हमारे पनारसा आए थे पहली बार, वो हाँ शकरवा से पनारसा वो आए थे।
सकरवा से।
और मैं भी स्वर्गीय लायक राम रफीक जी मेरे, उन्होंने बहुत से गाने Himachal को दिए, वो भी गुरु के समान है। तो वो मुझे पहली बार वहाँ ले गए। और एक सिंगर है हमारे श्याम सिंगटा जी, वो दोनों मुझे वहाँ पे ले गए। और मैंने जब वहाँ ऑडिशन दिया तो थोड़ा मियाँ मिट्ठू वाली बात हो जाएगी तेज जी, गुरु जी ने बोला यार इस लड़के को मैंने सुना, मेरे ना रोंगटे खड़े हो गए। तो मेरे लिए वो एक बहुत बड़ा मतलब एक जिस आदमी ने बॉम्बे में बड़े बड़े सिंगर्स गवाए, अगर वो गुरुजी मुझे ऐसा बोल रहे हैं कि यार इस लड़के ने मतलब मेरे रोंगटे खड़े कर दिए, इतना अच्छा गाता, मैं छोटा था उस टाइम। तो उन्होंने फिर मेरे महाराज एक साल मैंने वहां पे मतलब कुली की तरह काम किया। गुरु अब हमारे लिए तो वो एक स्टूडियो बन रहा था नया नया, हमने बजरी रेत वहां उठाते थे हम, तो बड़ा मजा आता था और शाम को महफिल होती थी, बड़ा आनंद आता था।
सेवा करी आपने।
तो वो तीन गाने जो मेरे रिकॉर्ड हुए, पहला गाना ये सुपने दे मिले आमिया तू मेरी, कश्यप साहब ने इसे कंपोज किया था और वो इतना बड़ा हिट ये गाना हुआ था उस जमाने में कि बड़ा मजा आया।
रफ़ीक जी ने लिखा था ना?
हाँ जी, लायक राम रफीक जी का ये लिखा हुआ गाना है।
तो आप बता रहे हैं कि आपने ऑडिशन दिया था वहाँ पे। ऑडिशन में क्या गाया था?
कहाँ? कश्यप साहब के पास। वहां मैंने एक गाना गाया था जी, जब मैं कश्यप साहब के पास गया तो लायक राम रफीक जी का लिखा है गाना है ये भी। दो भाई, ये अपना दो भाइयों का एक्सीडेंट हो, ये कोटखाई गुम्मा से लड़के थे, राजू और हेतु इनका नाम था। तो वो बड़ा, वो जमाना वैसा हुआ करता था कि उस टाइम डेथ सॉन्ग बड़े चलते थे। आज वो नहीं, आज कोई डेथ सॉन्ग नहीं गवाता है ना, इतना ज़्यादा हिट होता है। तो वो दौर था कि उस समय जो डेथ सॉन्ग जो बनते थे हमारे Himachal के, वो बड़े हिट होते थे। तो दो लड़के थे, उनकी डेथ हो गई थी, वो बाइक पे जा रहे थे, तो वो गाना मैंने गाया था, वो दो लाइनें वो सुनाता हूँ आपको। हमिया बोलो सोबिया काणिए चाणे मिठड़ा खाना रे, खाने मेरे बोलो खायो मिया उठे गुमे के जाना रे।
हंस दे चाली खेल दे चाली थी दोए भाई री जोड़ी रे, कुणी जानो थियो लेलू रे मोड़ो दी असम उतना खड़ी रे। तो ये गाना मैंने वहां पे गाया था ये ऑडिशन में।
क्या कहा, क्या?
ये बोला कि राजुआ बोलू दोनों भाई भाई बाइक पे बैठ के जा रहे हैं, हंस हंसते खेलते जा रहे हैं, तो वो जैसे जा रहे हैं तो उनका लेलू के मोड़ पे अचानक एक्सीडेंट हो जाता है और दोनों की वहां डेथ हो जाती है। हाँ, ये इसका मीनिंग है।
अच्छा, ये उसी के ऊपर है। गुरुजी फिर बहुत इंप्रेस हुए थे इस वाले गाने।
जी जी, इससे बिल्कुल इन्होंने कहा कि यार बहुत ऊपर ये लड़का गाता है, बहुत अच्छी रेंज में ये गाना गाना गाता है।
हाई पिच
तो मतलब ये थोड़ा सा वही मैं बोल रहा हूँ आपको कि उन्होंने उसी दिन बोल दिया था कि ये लड़का काफ़ी मतलब आगे जाएगा।
आगे जाएगा और आगे गए हैं आप, कितने आगे आए हैं।
<laughs>
कुलदीप जी, उस टाइम के बारे में थोड़ा और बता पाएंगे, थोड़ा सा डिटेल में, और क्या क्या रहता था वहाँ पे, उस टाइम का दौर क्या रहता था?
कश्यप साहब के पास, कश्यप साहब के पास तो दिन में उस टाइम आपको पता है स्टूडियो चल रहा था, तो दिन में हम सारे दिन वहाँ काम करते थे।
हम जब आप यूज कर रहे हो तो कौन कौन?
हम हम में देखो नरेंद्र ठाकुर, ठाकुर दास राठी और हमारे ये किशन वर्मा जी भी आते थे बीच में। पर ये जो परमानेंट हम रहते थे, कैलाश बशहरी एक सिंगर बड़े अच्छे हैं, वो उन्होंने बाद में छोड़ दिया गाना, तो अब वो टीचर लग गए हैं। तो और भी बहुत से आर्टिस्ट थे, ढाबे राम और कुल्लवी, बहुत अच्छे अच्छे।
धर्मेंद्र जी?
हाँ नहीं, धर्मेंद्र जी तो नौकरी वाले आदमी थे, वो तो कम सम आते थे, पर आते थे वहाँ।
हाँ, वो तो
कृष्णा ठाकुर जी बहुत अच्छा कुल्लू से वो लिखते हैं, तो वो पूरी हमारी टीम थी वहाँ पे। पर जो हम परमानेंट वहाँ रहते थे, नरेंद्र ठाकुर, कैलाश बुशहरी, ठाकुरदास राठी जी और अपने बहुत से और भी सिंगर थे।
उस उस टाइम दिमाग में क्या चलता रहता था, क्या बातें होती थी उस टाइम, कुछ याद है?
नाम हाँ बिल्कुल, बातें क्या होनी, बस खप्पे होती थी, बड़ा मजा आता था और आनंद आता था। जब हम फ्री होते थे बीच में तो फिर गुरुजी बैठ जाते थे बाजा लेके, तो फिर उनसे बहुत पूरी रात ये मान के चलो कि तीन चार बज जाते थे, गुरुजी हमको गाने सुनाते थे, हम भी बीच में हमारे को भी जब वो मौका मिलता तो हम भी सुना देते थे। तो फिर सवेरे तीन तीन चार चार बजे तक महफिल लगती थी, फिर सुबह उठते थे, फिर अपना फिर वही दिनचर्या, फिर अपना स्टूडियो का काम करते थे।
खाना पीना रहना सब वही
खाना मैं आपको बताऊं कि ज़िंदगी में मैं बहुत अच्छा कुक हूँ, कभी आपको मौका मिले, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, तो मैं कभी आपको खाना बनाकर खिलाऊंगा।
देंगे आप तो हम तो। <laughs>
मैंने वहाँ खाना बनाना सीखा।
हाँ।
हाँ, गुरुजी बड़ी तारीफ करते थे कि यार कुलदीप बड़ी अच्छी दाल बनी है आज, या बड़ा, मैं मतलब एक आदमी की ड्यूटी होती कि आज भाई kuldeep sharma खाना बनाएगा, आज कैलाश बुशहरी बनाएगा, आज नरेंद्र ठाकुर बनाएगा। तो बीच में वो फिर बड़ा बड़ा मुझे बड़ा इंजॉय आता था खाना बनाते हुए। तो मैंने खाना बनाना वहीं पे सीखा गुरुकुल में। सच बताऊं आपको, वाकई वही माहौल था जो आज, वो जमाना हमने तो नहीं देखा है जो पुराने जमाने में होता था गुरुकुल में। वाकई ही अगर कुछ जिंदगी में सीखना है अनुशासन, तो वाकई आदमी को गुरुकुल में जाना बड़ा जरूरी है।
वो मेहनत जो मैंने करी वहां पे, हम सब ने करी, उसका फल कहीं ना कहीं जरूर आज ये फलीभूत हुआ है।
बेसिकली जो फ्यूचर शेप हुआ वो सारा का सारा वहीं पे, उसमें बहुत बड़ा वो है।
जी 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 जी।
आपकी पहली एल्बम जो लिखी थी वो लिखी थी रफ़ीक जी ने, जिसमें तीन गाने थे आपके और तीन गाने बुशहरी जी के।
रफीक तीन गाने, हाँ बिल्कुल बिल्कुल, रुला के गया सपना उस कैसेट का नाम था।
आपको रफ़ीक जी लेके गए थे?
जी, रफीक जी और एक हमारे सिंगर है श्याम सिंगटा जी, हमारे ठेव के बहुत अच्छे कलाकार।
ठीक है। एक क्यूरोसिटी है और रफ़ीक जी अब तो वो स्वर्गीय है, उनसे अब नहीं रहे।
नहीं
रफ़ीक जी के बारे में हम लोग नहीं जानते हैं कुछ भी नहीं।
जी,
इतना जानते, ये गाने उन्होंने जो लिखे रहे वो हमें पता है, बहुत सारे लेजेंडरी गाने उन्होंने लिखे हैं। क्या आप थोड़ा सा बता पाएंगे उनके बारे में, कैसे इंसान थे, क्या था?
हाँ, और उनके बारे में यही बताऊंगा कि बहुत अच्छे इंसान थे वो, बहुत मतलब बोलते कि भोले भोले से स्वभाव के थे वो। जब इस गुरुजी नए नए मुंबई से जब शिफ्ट हुए थे शकरवा, तो हीरा सिंह कंवर जी, स्वर्गीय हीरा सिंह कंवर जी हमारे ठेव के आर्टिस्ट थे, तो पहली बार वो उनको वहां ले गए थे।
सकरो।
बेसिकली ये रिदम बजाते थे, रिदमिस्ट, हाँ बिल्कुल।
ढोलकी।
तो ये जब वहां गए तो कश्यप साहब ने कहा कि रफीक जी यार थोड़ा आप गाने गुने लिखो। वैसे उनका नाम लायक राम जी है, रफीक जो नाम दिया वो कश्यप साहब ने दिया, हाँ लायक राम रफीक आगे जो दिया गुरुजी ने।
आई यूज्ड टू थिंक कि
नहीं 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 नहीं, वो राजपूत है। हाँ, रफीक जो नाम दिया रफीक, वो कश्यप साहब का दिया है।
अच्छा।
कश्यप साहब ने बोला कि आगे लायक राम रफीक लिखो यार। तो वहां पे फिर लायक राम गुरुजी ने, रफीक साहब ने वहां पे कश्यप साहब जो कंपोज करके देते थे उस पर वो फिर वो गाने लिखने वहां से उन्होंने शुरू किए।
अच्छा, वहां से शुरुआत हुई उनकी भी।
जी जी।
क्या बात है, क्या बात है। उसके बाद आप मूव करके कहीं और कुछ और एल्बम आपने निकाली?
नहीं नहीं, फिर क्या हुआ कि जो रुला के गया सपना था वो वाकई ही रुला के गया कि वो गाना तो हिट हो गया, मैं उसमें हिट हो गया क्योंकि मुझ पे नजर पड़ गई लोगों की, यार कौन है ये लड़का इतना ऊंची आवाज में गा रहा है। पर वो जो बेसिकली जो एल्बम था वो फेल हो गया था। मैं आपको बताऊं कि बहुत उससे मैं बड़ा अपसेट हुआ कि यार देखो इतना बढ़िया कैसेट्स था, ये कैसेट का ज़माना होता था, फोटो लगती थी, तो बड़ा मैंने बोला यार कितना मतलब मज़ा नहीं आया। उसके बाद भाई फिर मैंने रिमिक्स करना शुरू किया अपने लेवल पे।
अच्छा।
फिर मैंने वो कश्यप साहब के पास नहीं मैंने गाया, फिर वहाँ यहाँ आके मैंने अपना एक स्टूडियो होता था कच्ची घाटी में शिमला में, वहाँ मैंने 18 गाने रिकॉर्ड किए थे।
आगे।
वो मैं आपको बताऊं भाई, वो जो ये इंटरव्यू उस जमाने के लोग जो सुन रहे हैं मुझे, जिन्होंने वो सुना है धमाका, मतलब वो 18 के 18 गाने इतने बड़े हिट हुए थे। और गलती देखो कैसी मिस्टेक होगी उसमें, फोटो तो मेरी लगा दी, नाम लिखना भूल गया, नाम नहीं डाला था। तो कुछ लोगों ने तो बोला था यार ये तो बसंती देवी हमारे सिंगर अभी भी है, वो बहुत लेजेंडरी सिंगर है, तो बोलते यार ये तो बसंती देवी ने गाया है। हाँ ऐसा हुआ। तो मुझे बताना पड़ता यार मैंने ये गाया है। फिर जो उसके बाद बोलते ना कि पंद्रह बीस दिन के बाद जो नया लॉट आया, उसने बड़ी माफ़ी मांगी प्रोड्यूसर ने, एस के एस प्रोड्यूसर होते थे, यार वो मिस्टेक होगी। फिर उसमें मेरा नाम लिख के आया था कुलदीप शर्मा उपदेश जी। वो कैसेट मैंने स्कूटर पे भी सुना, वो इतना बड़ा हिट हुआ था। उसमें मैं गाना सुनाता हूँ आपको, सुना होगा आपने वो गाना। आज का दिन बीत गया, दिन तो आना बेकल का, धांधा कर रखे बेड़ी रात भी बेड़ी के चाणे मलका, शौरा मेरा बड़ा खराबो पीने के मांगो दिया, शाशू बोलो लिबे एरो तेस के तू भी रोज का सवा दिया। तो ऐसे अट्ठारह, बिल्कुल अठारह गाने इसमें ऐसे थे कि वो ब्लॉकबस्टर हुए।
सुना है, बिल्कुल सुना है।
उसके बाद क्या हुआ updesh जी की टीएम कंपनी चंडीगढ़ की थी, वो उस समय एक कैसेट आया था तरंग, तो वो तरंग लेके जाते थे मार्केट में, तो वो बोलते थे धमाका लेके आओ भाई, तरंग तरंग नहीं हमारे को चाहिए। बहुत हिट कैसेट हुई वो भी। तो
ये जो टीएम की आप बात कर रहे हो ये वही है ना जिसका संतरी से कलर का लोगो आता था?
बिल्कुल बिल्कुल, जो पहला एल्बम भी इन्होंने निकाला है हिमाचल का। तो उपदेश जी वो बोले कि धमाका लेके आओ, तो उन्होंने देखा कुलदीप शर्मा यार ये तो इसने तो बवाल मचा रखा है पूरे प्रदेश में, ये ऑडियो बहुत हिट हो रहा है। तो वो मेरे पास मशोबरा है जी, मैं उस समय मशोबरा में रहता था, उस टाइम में मैं पीता भी था जी, झूठ क्यों बोलूं। तो हमने पहले तो एक एक बियर की बोतल पिला दी उन्होंने मेरे को, जैसे मिल के आया। और मैंने देखो गर्मी के मौसम में कोट पहना था, हमारे को कहाँ पहनने का पता होता था उस टाइम, बल्कि नए नए हिट हुए थे। उन्होंने देखा, वो तो आपको पता है पंजाबी लोग एक मिनट में भाप जाते हैं हम लोगों को, हाँ बस ये ठीक है। उन्होंने बोला कि आप हमारे लिए पांच एल्बम करो। मैंने बोला जी कर लेंगे। तो बोला भाई एक एल्बम का कितना पैसा लेंगे आप? सच बता, रियलिटी बता रहा हूं मैं आपको ये। अगर उस, उस समय दिमाग होता, पर दिमाग कहाँ होता, एक कैसेट से कहाँ दिमाग आएगा। तो उन्होंने बोला, मैंने डरते डरते बोला उपदेश जी, मैंने बोला पंद्रह हजार रुपये लूंगा मैं। तो उन्होंने बोला पंद्रह हजार तो मैं दूंगा, पर आपको मैं रॉयल्टी भी दूंगा।
ओ
फिर उन्होंने एक मेरा एल्बम निकाला तहलका, वो पहला ही लॉट दस हजार का आया और वो दो दिन में खत्म हो गया जी, दो दिन में खत्म हो गया था जी।
दो दिन में,
वो बिल्कुल ये रियलिटी है, मैं कोई झूठ नहीं बोल रहा हूँ। वो मुझे, क्योंकि उस जमाने के लोग मुझे सुन रहे होंगे जो वो उस समय कैसेटें सुनते थे, तो मतलब ये मैं आपको बताऊं कि मतलब उनके लिए वो तो कहेंगे कि ये बिल्कुल सही बोल रहा है।
बिल्कुल।
फिर उन्होंने मेरे एक साल में दस एल्बम किए जी, एक, एक साल में दस एल्बम किए।
एक साल में दस एल्बम,
तहलका, मोहब्बतें, नशा ही नशा, महक, ये सारे एल्बम मेरे आए, बहुत बड़े हिट हुए। और म्यूजिक होता था ज्योति बिष्ट जी हमारे।
बिल्कुल।
तो दस एल्बम का मतलब हुआ कि एक एल्बम में अगर छह गाने भी है तो साठ गाने।
हाँ जी, हाँ बिल्कुल, हाँ वो रफीक जी लिखते थे गाने, बिल्कुल।
एक साल में आपने साठ गाने। तहलका का गाना कोई हो जाए।
कुछ हम चेप भी देते थे, कुल्लू के गाने होते थे, कुछ वहां से गुरुजी हमारे रफीक साहब वहां का कोई गाना आता था। नहीं सच्चाई देखो, उनको प-, देखो ये बात सच्चाई है, तो वो कोई वहां की धुन बढ़िया होती थी, उस पर फिर हम कार्रवाई करके उस गाने को चेप के नया बना दिया, तो फिर उसके बाद बड़े हिट हुए।
हाँ।
ये तो कश्यप साहब भी कहते हैं कि कुलदीप ने हमारे गाने बहुत गाए हैं, बड़े हिट हिट kuldeep sharma, बिल्कुल।
हम्म किया।
तो मतलब देखो ना उस समय, अब देखो जी, मैं इसमें भी थोड़ी सी मैं थोड़ा बहुत से आरोप लगते हैं।
podcast
मैं आपको बताऊं कि देखो सिंगर का काम तो गाना होता है, अब राइटर जो आज कुछ गानों को तो मुझे पता भी नहीं है कि वो किसका गाना है, किसने गाया है, तो कुछ गानों का तो ऐसा होता था कि रफीक साहब बना के दे देते थे, अब तो चलो बेचारे स्वर्ग में है वो, तो वो हम गा देते थे, वो तो बाद में पता चलता था यार ये तो कुल्लू का गाना है यार। हाँ कुछ गाने ऐसे होते थे जो मुझे बड़े पसंद आते थे, मैं होता रफीक साहब यार बनाओ इस पे, पर आज आप नहीं कर सकते हो किसी के गाना। और मैं सच को updesh जी, मैं आज समझ आती है जब बोलते हैं ना कि एक मैच्योर होता है ना आदमी वक्त के साथ, तो वाकई सच लगता है यार कि गीत लिखने में कितनी मेहनत करनी पड़ती है और गीत को रिकॉर्ड करने में कितनी मेहनत होती है। हम वाकई किसी की मेहनत को ऐसे उठाकर नहीं गा सकते। पर अब मैं आपको बताऊं कि मैंने पिछले दस बारह साल से कभी भी किसी के गीत को फिर मैंने नहीं गाया है।
अपना ही और
हाँ अपना फिर उसके बाद अपने कुछ फोक सॉन्ग है, फोक सॉन्ग पे तो किसी का अधिकार नहीं होता है, फोक तो फोक है, फोक तो गा सकता है कोई भी।
फोक तो फोक है ना फिर। राइट फोक आपने लोअर हिमाचल का भी बहुत ज़्यादा और बहुत बचता है वो सारे।
हाँ बहुत बहुत गाए, बहुत गाए। जी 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 हाँ जी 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 जी।
वापस लेके आता हूँ थोड़ा सा आपको। जो तहलका मचाया था कोई एक दो कुछ सुना देंगे हमें भी थोड़ा सा।
तहलके में आपको बताऊं updesh भाई, उसमें ट्रेडिशनल सॉन्ग था एक, बांटनो चाली जातरे जातरे। उसके बाद वो गाना सुखविंदर जी ने भी फिल्म कुरुक्षेत्र में गाया, वो हमारे हिमाचल का ही फोक है, वो उसमें मैंने तहलके में गाया था, बहुत बड़ा हिट हुआ था वो। दो लाइनें उसकी सुनाता हूं मैं आपको। बाठणो चाली बोलो जातरे जातरे, बाठणो चाली बोलो जातरे, बाठड़ों का बन गया बंठन, बंठन चली देखे जाती रे जाती रे, बंठन चली देखे जाती रे, तिरछी नजरे नन कजरा रे, कहां से आई तू बा किनारे, कहां से आई तू बा किनारे, वे वे बंठन चली देखे जाती रे जाती रे, बंठन चली देखे जाती रे। तो ये गाना इसमें इतना बड़ा हिट हुआ। उसके बाद फिर वो सुखविंदर जी ने भी गा लिया। मेरे लिए तो फिर बड़ा सोने पे सुहागा हो गया, मैंने तो क्या कर लेना था सुखविंदर जी का। पर ये है कि यार मतलब एक kuldeep sharma का गाना यार बॉलीवुड में गा दिया बंदे ने, तो उससे एक मेरे को पब्लिसिटी मिल गई, बहुत मजा आया। और सच बताऊं आपको, मैं एक हमारे अपना क्या नाम, मुझे ये सौभाग्य मिला ज़िंदगी में कि सुखविंदर जी को भी मैंने ये फ़ोन पे लाइव ये दूरदर्शन का हमारा प्रोग्राम था, तो मैंने ये लाइव उन्होंने मेरी बात करवाई दूरदर्शन के डायरेक्टर ने कि कुलदीप जी ये सुखविंदर जी है, तो मैंने उनको सुनाया यही गाना, तो उन्होंने बड़ा प्यार दिया, वाकई यार ये तो पाड़ के रख दी यार, पंजाबी में बोला ना पाड़ते रख, बहुत बड़े हाई अच्छे पे गाया, तो बड़ा आशीर्वाद उन्होंने दिया।
हाँ।
तो वो दौर ऐसा हो गया updesh जी की, मतलब बोलते ना कि मतलब कुछ ऐसी अफवाह उसके बाद फैलने लग गई कि यार kuldeep sharma को छुरा मार दिया यार। हाँ ऐसा हुआ, क्योंकि उस समय मैंने फिर एक गाना, ये ठाकुर दास राठी जी की कंपोजिशन है, रफ़ीक साहब ने लिखा है, प्रीति जिंटा वाला गाना, वो बड़ा हिट हुआ। मतलब एक साल में मेरे दस एल्बम ऐसे हिट हो गए कि इतना हिट हो गया कि बोलते हैं ना जो हिट हो जाता उसकी फिर आ, कोई अच्छी चर्चा कर लेते हैं लोग, कुछ नेगेटिव करते हैं। तो हुआ क्या, ये रियलिटी मैं बता रहा हूँ आपको कि मेरी माता स्वर्गीय बेगी देवी शर्मा जी आ रहे थे ठियोग के लिए, और उनको तीन चार लेडीजों ने पकड़ लिया। वो बोलते ना जैसे वो शोक प्रकट करना शुरू कर दिया कि जी बड़ा अच्छा था आपका बच्चा, तो वो क्या हुआ जी उसको। और वो मम्मा तो बोले यार, मेरी मम्मा तो बोले कि मेरे बेटे को क्या हुआ। उस समय आपको पता मोबाइल का जमाना तो नहीं होता, नहीं तो मुझे फोन ही कर लेते हो कि मेरे बेटे को क्या हुआ, मेरा बेटा तो ठीक है।
हाँ।
तो नहीं नहीं जी, अब लोग तो ऐसे बोलते हैं कि जो जो मदर है उसकी वो तो पागल होगी, वो तो ऐसे बोलती कि मेरे बेटे को तो कुछ नहीं हुआ, चलो जी बोलते हो जाता है ऐसा, अब वो क्या है, चलो अब दिल रखना पड़ता है जी। तो मतलब सोचो आपकी ऐसी नेगेटिव लोग खबरें फैला देते थे कि जो रोडू में उसका प्रोग्राम था कहीं और रोडू में उसको छुरा मार दिया है और वो kuldeep sharma उसकी डेथ हो गई। तो मतलब आप देखो कि उस समय में इतना बड़ा हिट हो गया था 2000 के समय में कि वो कुछ ऐसी अफवाहें बननी शुरू हो गई।
ये मतलब
रियलिटी <laughs> ऐसा हुआ।
अजब ही है ये तो।
हाँ, फिर मुझे वो उसके बाद फिर मैंने क्लियर किया प्रोग्राम में, जब देखा लोगों ने तो फिर वो हाँ हूँ मैं।
नहीं भाई मैं हूँ। हूँ मैं, ये देखो कुछ
ये तो अभी भी एक दो साल पहले भी ऐसी अफवाह एक न्यूज़ बन गई थी कि kuldeep sharma का एक्सीडेंट हुआ और वो अब हमारे बीच नहीं रहे। अभी की बात है कि डेढ़ साल फिर मुझे वो क्लियर करना पड़ा दिव्य हिमाचल टीवी पे, उसको मुझे क्लियर करना कि भाई मैं यार बिल्कुल सही हूँ, मुझे कुछ नहीं हुआ। हुआ ऐसा था कि मैं थोड़ा सा मैं बीमार हो गया था, तो वो वहाँ हॉस्पिटल से किसी ने एक दो लोगों ने मेरी फ़ोटो ले ली और वो फोटो वायरल कर दी। थोड़ा था मैं उस पर वेंटिलेटर उस पर था, तो वो लोगों ने वायरल, उन्होंने सोचा कि वो हो गया काम उसका। तो मतलब ये अफवाहें चली रहती है।
इतना चाहने वाला कौन है आपका जो इस तरीके से मतलब इतना प्यार करता है आपको कि अरे प्रीति जिंटा बहुत बड़ा हिट था सर।
<laughs> हाँ बिल्कुल जी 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 हाँ जी हाँ बहुत हिट था जी ये गाना।
एल्बम वो वीडियो वीडियो भी था है ना इसका?
हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी वीडियो वीडियो पहला वीडियो था हिमाचल प्रदेश का नीरू चाली घूमदी, उसमें दो गाने मेरे थे, दो गाने विक्की चौहान के थे, दो गाने शारदा शर्मा के थे और एक गाना नरेंद्र रंजन का था उसमें। ये हिमाचल प्रदेश का पहला वीडियो एल्बम था जो कि टीएम ने बनाया था। और इसकी स्टोरी मैं आपको सुनाऊं कि ये वीडियो कैसा था कि उन्होंने डरते डरते बनाया कि चल यार बारह पंद्रह दो हज़ार, उसमें नया नया वीडियो, वीडियो का दौर चल था, हिमाचल में तो था नहीं। उन्होंने बोला चल यार बना लेते हैं। तो मैं यहाँ से शिमला से गया जी बस में, उस टाइम गाड़ियाँ गुड़िया तो हमारे पास थी नहीं। विक्की चौहान जी चंडीगढ़ से ही आए और शारदा शर्मा और मैं यहाँ से बस में गए जी, और हम दो सड़का रेणुका जी में उतरे और वहाँ से चले गए हम सीधे रेणुका जी। और आपको मैं बताऊं कि उसमें आपने देखना कि हाथ जब यूं आता है ना कैमरे पे तो ऐसा लगता है किसी भूत का हाथ आ रहा है। वो वैसे कैमरों पे शूट हुआ और आप यकीन नहीं मानेंगे कि वो हिमाचल का इतना बड़ा एल्बम हुआ कि मतलब मैं बताऊं कि टीएम ने उसमें इतना पैसा बनाया और हम लोगों को क्या हुआ कि हम लोगों की एक मार्केट वैल्यू बनी उससे कि वो उसके बाद फिर वो हिमाचल प्रदेश में आर्टिस्टों को स्टार नाइट नाइटें मिलनी शुरू हुई।
सारे रिकॉर्ड तोड़े। नीरू चली घूमती राठी जी का लिखा हुआ ना?
हाँ, ठाकुरदास राठी जी का लिखा हुआ गाना है। हाँ जी, हाँ गाया भी है, हाँ जी।
हाँ, उन्होंने गाया भी है।
उसके बाद तो फिर मोहन सिंह चौहान ने काफी सिंगर्स ने गाया है ये।
मोहन जी ने कन्वर्ट करके।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी,
ओह वाह! बट ये वाली एल्बम ना सच में आपकी बहुत बहुत बड़ा तहलका इसने मचाया था।
जी जी जी, तहलका मचाया।
दो लाइनें हो जाए?
हाँ। हो मेरी प्रीति जिंटा किंदी चली तू, हो मेरी प्रीति जिंटा कोखे चली तू, ओ धा दित मोय छाव कतियों के धा सुनी झटपट, नखरे करे तेरे जानी से पूजा, हो मेरी पूजा भोटे कोखे चली तू, हो मेरी पूजा भोटे किंदी चली तू।
क्या बात है। आप जैसे लेजेंडरी कलाकार जब यहाँ इस podcast में आ रहे हैं ना, क्योंकि इतने सालों से सुन रहे हैं आप लोगों को और इतने हिट गाने आप लोगों ने दिए हैं, मेरे लिए तो ऑनेस्टली मेरी ऑडियंस के लिए तो हो ही रहा है बहुत स्पेशल वो, और मेरे लिए भी बड़ा स्पेशल ये मोमेंट हो जा रहा है।
जी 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 जी
ये जो लिरिक्स थे कि मेरी प्रीति जिंटा, हाँ, ये रफीक जी ने लिखा ये भी
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ। नहीं नहीं, ये गाना मतलब उस उस समय क्या होता था कि जो कुल्लू में जो गाना बनता था वो अपर हिमाचल में कन्वर्ट होता था।
कन्वर्ट होता था।
तो ये कंपोजिशन ठाकुरदास राठी भाई की है और कंपोज का मुझे पता नहीं शायद उसका राठी राठी भाई ने किया है शायद, और एस डी कश्यप जी का इसमें म्यूजिक है। तो ये गाना कुछ नहीं इसमें क्या है, राठी जी ने गाया था श्रीदेवी है और मैंने गा दिया प्रीति जिंटा। तो हाँ, तो उन्होंने गाया था ओ मेरी श्रीदेवी है कोखे चले तू, और मैंने कोखे का किरका बना दिया, रफीक साहब ने किरका बना दिया उसको, तो वो फिर हाँ कन्वर्ट, हाँ बिल्कुल बिल्कुल कन्वर्ट।
अच्छा। अच्छा, ये कन्वर्टेड गाना है ये वाला भी है। ओके, तो ये तहलका आपने मचा दिया। उसके बाद नेक्स्ट एल्बम आपकी जो सबसे बड़ी हिट हुई थी,
जी जी। उसके बाद तो फिर 2001 में भी मेरे 5 एल्बम आए, जो उसके बाद फिर मेरा 2002 में भी बहुत सारे, मेरे सबसे ज़्यादा अगर एल्बम की बात करूं तो <clears throat> शायद मेरे ही हिमाचल में सबसे ज़्यादा एल्बम आए, 5 7 10 तो आ ही जाते थे हर, हर साल। जो एक मैं टर्निंग पॉइंट कहूँगा भाई, हमारे ये थोड़ा मियाँ मिट्ठू वाली बात हो जाएगी, पर वो ये हुआ है।
2009 में मैंने एक निकाला था नाटी फीवर, उसमें गाना था रोडू जाना मेरी आमी है, उसको मैंने, वो हमारा फोक सॉन्ग है, रोडू जाना मेरी आमी है, चंबा वार की नदिया पार, बहुत से हिट गाने, साहिबरी बीबी है, पानी दी टांकी, और ये सारा एक एल्बम बना था। मैं आपको सच बताऊं कि हमारे गानों को जो अपर के गाने हैं वो क्या होता था कि सोलन का गिद्दा सोने सोलन में सुनते थे, सिरमौर की नाटी सिरमौर में सुनते थे, अब कांगड़ा का जमाकड़ा तो कांगड़ा में सुनते थे। मैं अपने आप को ये बड़ा सौभाग्यशाली मानता हूँ कि ये एल्बम ऐसा था कि जिसने मुझे पूरे प्रदेश में स्टार बना दिया।
बिल्कुल सही बात है।
रोड़ू जाना, पानी दी टांकी, साहिब बीबी, ये नाटी फीवर इसका नाम था। इतना बड़ा ये हिट एल्बम हुआ ऑडियो कि धमाल मच गई पूरे हिमाचल में।
ये सच में इसने बहुत बड़ा धमाल मचाया था बिकॉज़ ये मैं अभी नेक्स्ट पॉइंट इस पे आने वाला था कि आपकी खास बात ये है कि आपने ना पूरे हिमाचल को एक कनेक्ट करके रखा हुआ है, एक साथ जोड़ के रखा हुआ है।
जी जी जी
कैसे? आप आपने कांगड़ा के भी गाने गा रखे हैं, आपने कुल्लू के गाने गा रखे हैं, शिमला अपर शिमला तो अलग ही हो गया, राइट?
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, जी जी, हाँ जी, हाँ जी।
तो आपने ऐसा को, कौन सा एरिया जो छोड़ रखा है जहाँ
नहीं, मैं उपदेश जी, मैं ऐसा, मैं अपने आप को वाकई बहुत सौभाग्यशाली मानता हूँ, रियल सी मैं दिल से बताता हूँ आपने मेरे, क्योंकि बोलते हैं ना आज हाथ कंगन को आरसी किया, पढ़े लिखे को फारसी किया, आप झूठ तो आज बोल नहीं सकते हो क्योंकि आज इंटरनेट का ज़माना है। अगर आप कोई भी बात बोलेंगे तो एकदम यूट्यूब पे लोग रिसर्च करके निकाले, अच्छा भाई हाँ कांगड़ा में कहाँ था तेरा हिट हुआ था कि फ्लॉप हुआ था। तो मैं सच बताऊं आपको कि यूट्यूब पे कोई भी सर्च करके देख सकता है कि जो लोग प्यार मुझे कांगड़ा में भी वही प्यार मिलता है, बल्कि मैं ये बताऊं कि अपर हिमाचल से ज़्यादा प्यार मुझे लोअर हिमाचल में मिलता है। कांगड़ा, हमीरपुर, बिलासपुर, ऊना, ऐसी कोई जगह नहीं है जहां मेरी नाटियों को लोग नहीं सुनते। और जब भी मैं जहां जहां भी, एक बार नहीं मैं दस दस बार, मानो मैं पालमपुर होली में दस बार जा चुका हूं, और अगर मैं बात करूं कुल्लू दशहरा में मैं दस बार नाइट करी है, और अगर मैं शिमला समर फेस्टिवल की बात करूं तो छः सात बार नाइट करी है, रामपुर लवी में छः बार, मतलब पूरे हिमाचल में, चंबा में मैं सात आठ बार स्टार नाइट की है। तो मतलब जो प्यार मुझे लोअर हिमाचल में मिलता है वो मतलब मैं, मतलब ये लगता है कि मुझे मंडी में, मंडी में मैं लगातार मैं चार बार स्टार नाइट कर चुका हूँ अभी भी लगातार, नहीं तो और ब्रेक दे देते सिंगर को तो मुझे बुलाते हैं लोग वहां पे। तो मतलब उपदेश भाई ये लोगों का प्यार है। और बाकी मैं हर मंच पे ये भी कहता हूं कि कौन पूछता था तेरी बंदगी से पहले, बुझा हुआ दिया था तेरी रोशनी से पहले। ये कृपा जो भी होती है ये परमात्मा की कृपा होती है, कुछ प्रारब्ध होता है आदमी का। बोलते हैं ना कि यार ये तो बंदा यार जो भी कर रहा है वो हिट जा रहा है, ये हमारे पूर्व जन्म के कुछ अच्छे कर्म होते हैं जो कि आज हमारे को ये हम हिट पे हिट जा रहे हैं। बाकी मेहनत होती है।
राइट आप ये सबसे जो भी देख रहे हैं वो अग्री करेंगे इस बात से कि किसी मर्जी जिले में चले जाओ, शादी हो रही है तो आपकी नाटी बजेगी बजेगी।
जी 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 जी, हाँ जी, हाँ बिल्कुल चलेगी जी, हाँ जी, हाँ जी बिल्कुल, हाँ जी, हाँ जी जी।
इतना वर्सेटाइल और इस तरीके से मतलब सबको एक साथ लेके चलना बहुत बड़ी कृपा है भगवान की।
जिसका आपने ज़िक्र किया ना अभी, ये हमने हम सबने बहुत सुना हुआ है, रोडू जाना मेरी आमी है।
जी जी।
ये भैरवी स्टूडियो में बना था?
हाँ यस, भैरवी स्टूडियो बिलासपुर में। तो हाँ बिल्कुल बिल्कुल, पम्मी गोल्डी के साथ मैंने बहुत हिट एल्बम की है, बहुत ज़्यादा।
उस टाइम पम्मी गोल्डी साथ होते थे?
तो ये बनाया था, जब एल्बम बना तो ये पूरे हिमाचल के गाने हमने इसमें फोक सॉन्ग्स लिए।
ये किसका आइडिया किसका था? ये पम्मी भाई का आइडिया था या आपका आइडिया था? किस तरफ़ से था ये?
नहीं नहीं, ये मेरे फ्रेंड थे एक सुंदरनगर से, जगदीश राणा जी। उन्होंने मुझसे कहा कि यार कुलदीप भाई कुछ ऐसा एल्बम निकालो आप कि जो पूरे प्रदेश में, आवाज़ तो आपकी अच्छी है, पर थोड़ा सा आपको बताऊं मैं कि आपको थोड़ा सा लोअर हिमाचल में लोग नहीं सुनते हैं आपकी नाटियों को, जो ठेठ नाटियां हैं, तो कुछ ऐसा बनाओ कि जो आपका चले। तो वो आइडिया था। फिर अपने गोल्डी भाई जो है वो बहुत क्रिएटिव है, पम्मी भाई, उन्होंने बोला यार एक ऐसा बनाते हैं जो पूरे प्रदेश में, तो उसमें क्या किया कि ए बी साइड होती थी उस टाइम ऑडियो का, A side B side, एक साइड कैसे लगी फिर दूसरी साइड को, तो हमने एक साइड में छह गाने और एक साइड में छह गाने, उसमें हमने लिखे रोडू जाना मेरी आम्बी, चंबा वार की नदिया पार, शालू और बहुत से हिट गाने।
B side
फिर इधर को एक में पानी टांकी, साहिब रे बीबी, तो मतलब वो ऐसा एक गुलदस्ता बना, जब वो रिलीज हुआ महाराज, ये इतना ऑडियो बिका भयंकर।
I know.
पर वो डीजे का भी उस समय फिर दौर शुरू हो, हो रहा था और फिर डीजे में फिर वो चलना शुरू हो गया। और धर्मशाला में जब जब भी मैच होते थे, अब तो चलो लगने लग गए, पर पहला मैं अपने आप को बड़ा सौभाग्यशाली मानता हूँ कि पंजाबी ही गाने चलते थे updesh भाई वहाँ पे, और एक गाना रोडू जाना मेरी आमी है, वो गाना वहाँ पे पूरा साउंड में बजाते थे। धोनी ने छक्का मारा तो मैं भी गवाह बना, मैं भी मैच देखने गया था, तो मेरे साथ और भी लोग थे, तो जैसे ही छक्का धोनी ने मारा तो पीछे वो गाना शुरू, टन टन टन, मैंने बोला यार देखो क्या मजा आया यार, अब बहुत बहुत अच्छा लगता है यार।
कैसी फीलिंग थी?
देखो ना कि देखो इतना बड़ा हमारा जिसने तीन बार हम हम लोगों को बड़ी बड़ी ट्रॉफियां जिता के दी है, तो वो आदमी छक्का मार रहा है और पीछे kuldeep sharma का गाना चल रहा है और kuldeep sharma वहां पे बैठा है, और फिर मैं चार बंदों के बीच मेरी और टॉर बन गई यार, क्या बात है।
बैठे हुए
और फिर और लोग भी देख रहे थे यार क्या गाना चल रहा है।
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही अलग जलवा है।
हाँ, अच्छा लगता है। हाँ
नहीं तो जब ये एल्बम बनी थी उस टाइम आइडिया था कि इतनी बड़ी हिट होगी?
जी। नहीं नहीं, इतना बड़ा नहीं था। ये कोशिश थी हमारी कि पूरे प्रदेश के लिए करेंगे, तो वो बहुत बड़ा हिट हो गया।
किसने डिस्ट्रीब्यूट किसने करी थी ये?
ये था जी अपना श्री प्रोडक्शन, हमारे यहाँ श्री प्रोडक्शन ने बनाया था इसका, नाटी नाटी फीवर इसका नाम था।
अच्छा, हमने बहुत नाटी फीवर, यस, बहुत बहुत चला है नाटी फीवर, अभी तक चल रहा है और हम दुआ करेंगे कि ये सालों साल ऐसे चलता रहे।
हाँ जी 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 बिल्कुल। मैं बिल्कुल बताऊं कि जैसे मैं चाहत बहुत बड़ा हिट हुआ, लाखों में इसका कैसेट बिका था चाहत, उसमें बहुत बड़े बड़े हिट गाने थे। फिर चाहत के बाद धड़कन आया, वो भी बहुत बड़ा हिट हुआ था। मतलब ये कहूंगा आपको भाई कि कैसेटें मेरी बहुत चली है, बहुत ज्यादा कैसेट्स बिकते थे उस समय।
उस टाइम यूट्यूब का ज़माना नहीं था, नहीं तो पता चलता कि कितने करोड़ों अलग उस टाइम पे भी।
नहीं नहीं नहीं, हाँ हाँ जी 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 जी
रोडू जान मेरा हम ये नहीं सुनाएंगे तो फिर लोग नाराज हो जाएंगे ना।
ना ना बिल्कुल गा रहे थे जी।
हो रोडू जाना मेरी अमी है, रोडू जाना हो, जाना जाना मेरी अमी है, रोडू जाना हो, हो गिंदू बेटे मारे खेलना सिक्स लाना हो, लाना लाना मेरी अमी है, सिक्स लाना हो।
क्या बात है, क्या बात है। चाहत की क्या स्टोरी है?
चाहत एल्बम मेरा बड़ा बहुत अच्छा एल्बम है जी, जिन्होंने सुना है बहुत लाखों में ये एल्बम बिका। उसमें बहुत बड़े बड़े हिट गाने जैसे गोरखी वाला गाना था, रिजोगा से सोनिया चले, ये मतलब एक ऐसा एल्बम था कि मतलब जो फोक सुनने वाले लोग हैं उन्होंने इस गाने को बड़ा अप्रिशिएट किया था। हुआ ऐसा कि मुझे, मैं आपको बताऊं, कुछ लोग बोलते थे यार गाता तो बहुत बढ़िया, मेरी निंदा होती थी। मैं ऐसे ऐसे मैं आपको किससे सुनाऊंगा, मेरा एक दोस्त है वो बताता कि यार kuldeep sharma, नहीं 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 यार kuldeep sharma नहीं सुना यार, कुछ गाता है ये, ए इसको नहीं सुनना हमने, बुजुर्ग जो लोग थे। पर एक बात है भाई, जब वो गाता है ना तो यहाँ लगती है, पर ये जरूर है कि वो, वो गाता नहीं है, वो उटपटांग रिमिक्स कर दिया उसने, हमारे कल्चर को खराब कर दिया। तो जो चाहत जो मेरा एल्बम आया था वो एक मेरा ऐसा एल्बम था, उसमें मैंने जो वीडियो बनाया था इसका बड़ा पूरा ट्रेडिशनल वेशभूषा में बनाया था। और मतलब जो बुजुर्ग मुझे नहीं पसंद करते उन्होंने बोला यार क्या बात है यार, ये तो, ये तो ठेठ भी गा सकता है यार, बढ़िया गाता है फोक का, हाँ गोरखी का, हाँ जी।
गोरखिए, गोरखिए, ओए होए होए, क्या
तो मैं दो लाइनें सुनाता हूँ आपको। हाँ इस मुजरे जोगी जवाना बेछेड़ू चोजोरे गोरखी इस मुजरे, हाँ इस मुजरे जोगी जवाना बे गोरखी जानी चंदरी बैठियो सिसियो रे, हाँ बैठी सिसियो रे थांबे जवाना बेहोरी के लागे रस्ते हमके लागे तारी को। ये गाना बड़ा पसंद किया।
बहुत बहुत बहुत, जिसको समझ में भी नहीं आता था ना।
जी जी जी
देखो आपके बहुत सारे गाने ऐसे हैं, मैं बिलासपुर से बिलोंग करता हूँ, बहुत सारे गाने ऐसे हैं जिनके हमें ना लिरिक्स नहीं है पता, मतलब कि ये कभी कहना क्या चाहते हैं।
हाँ, जो समझ <clears throat> जी जी सुनने में सुनने में सुनने में अच्छा लगता है।
मेलोडी गायकी ऐसी है कि अगर लिरिक्स याद नहीं तो हमें मेलोडी याद होगी, ना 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 ना, ओ हो हो हो, बहुत ही, यही तो चीज है जो कनेक्ट करती है।
हाँ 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 जी हाँ हाँ जी जी जी।
कभी निंदा हुई?
मेरी तो महाराज बहुत निंदा हुई, आज तक होती है और आज तक करते हैं। बहुत से आर्टिस्ट आज भी बोलते हैं यार ये हमारे गाने इसने गाए हैं, चोरी करके गाए हैं। तो हम जो देखो आ, निंदा के लिए देखो ना जी, एक बात बताऊं आपको, जब इतना प्यार जब लोग करते हैं ना जी, तो आलोचनाओं को भी सहन करना पड़ेगा, आलोचना भी हमारी है। क्योंकि आज से पर इतना जरूर है कि जो 20 साल पहले जो गाने हमने गा लिए, जो मैंने गाए, तो वो कुछ गानों का तो पता भी नहीं था कि यार ये गाना या कुल्लू का है या कहीं मंडी का गाना है, तो वो पर होता क्या है, मैं आपको इसके पीछे भी एक स्टोरी बताऊं। जब कोई गाना सुपर डुपर हिट होता है ना, तब बोलता है बंदा कि ये मेरा गाना है।
राइट।
आज ये बता दो कि फोक पे तो किसी का अधिकार नहीं। अब मानो पानी की टांकी गाया मैंने, पुराना गाना है ये, बहुत सिंगर्स ने गाया है। साहिब और बीबी है, ये भी एक फोक सॉन्ग है। तो बहुत से हाँ, ये जरूर है कि मेरे पास गाना आया तो वो हिट हुआ भाई, वो इतना बड़ा हिट हुआ कि यार फिर थोड़ा सा हो जाता है। पर हाँ, इतना मैंने आपको बताया कि जरूर है किसी की जो मेहनत होती है, जो किसी का खुद का जो कंपोज है, कुछ खुद का जो लिखा हुआ गाना होता है, वो नहीं गाना चाहिए।
राइट, राइट,
मैं ये शिक्षा आने वाले जो सिंगर्स है उनके लिए मैं ये देता हूँ, क्योंकि कुछ गलतियां हमसे हुई है तो वो उस गलती को मैं बोलता हूँ कि एक्सेप्ट करना चाहिए।
बिल्कुल। कितनी एल्बम्स करी पम्मी गोल्डी के साथ आपने?
उनके पास करीब में दस एल्बम।
दस एल्बम्स, बहुत ही बढ़िया।
हाँ जी, हाँ जी,
कैसे एक्सपीरियंस था उनके साथ ओवरऑल?
बहुत अच्छा। मैं बताऊं कि हिमाचल प्रदेश का बेस्ट स्टूडियो वो था, पर यही कहूँगा कि वो स्टूडियो, एक मेरा एल्बम आया महक। अब मैं आपको बताऊं देखिए, मेरे लाखों में कैसेट्स बिकते थे और प्रोड्यूसर ने जब वो लॉन्च करा, वो यार ये तो कैसेट बिक नहीं रहा है यार, ये तो फेल हो गया। मतलब पाँच दस हजार अगर कैसेट उस टाइम बिक रहा था तो वो फेल था, फ्लॉप था। पर ये पता नहीं लगा कि भैया अब ऑडियो का जमाना खत्म होने जा रहा है मार्केट में। वो पेन ड्राइव का वहां से शुरू हो गया था, वो समझ नहीं, क्योंकि टेप रिकॉर्डर बंदों ने अब सुनने बंद कर दिए थे। तो वहां से ये 2007-8 में ये एल्बम आया था। तो वहां पे ये उस ऑडियो से हमारे को पता लगा कि भैया अब कैसेट का जमाना जाने वाला है। तो बीच में तो आपको बताऊं कि दो साल तो फिर एल्बम भी नहीं बनाया, मैंने भी नहीं बनाया, और उन्होंने तो क्या भी बनाना था। दो साल ऐसे गए बीच में कि जब वो पेन ड्राइव का ज़माना था, वो कैसेट्स टेप रिकॉर्डर बंद हो चुके थे, तो पेन ड्राइव में तो लोग ऐसे ही डाल के देते गाने।
अर्निंग कहाँ से हो गई?
जी जी,
मेन वो मेन बात वो थी, कमाइयाँ बंद,
बस कमाइयाँ बंद होगी जी। उसके बाद जब सीडीज़ का दौर शुरू हुआ, जो ये सीडीज़ वगैरह जो जो ये जो यूट्यूब वगैरह पे जो गाने आने शुरू हुए, उसके बाद फिर शुरू हुआ।
चीज़ें उस तरीके से फिर हुई। सबसे ज़्यादा आपकी जो बिकने वाली कैसेट आप किसको मानते हैं?
कैसेट की बात करूं तो मेरे कम से कम बारह या पंद्रह कैसेट्स ऐसे हैं कि जो लाखों में बिके हैं, जैसे चाहत, धमाका 2000, तहलका, मोहब्बतें, नशा ही नशा और मीरा रानी है। हाँ। वो उसके मेरे मीरा रानी में कोई दस गाने थे, दस के दस हिट हुए थे। सुन मेरी है भाभी है दाड़ी है मेरे करनियो शादी रे मेरी भाभी है, हो प्यारी इंदिरा जाना घूम दे जाखू हिल स्टेशना। तो ये गाने थे उसमें।
मुझे ना एल्बम का नाम नहीं है याद, मुझे गाने याद है, पता है मुझे।
<laughs> गाने याद है बिल्कुल, ये बड़े हिट हुए थे, प्यारी बहुत हिट गाना।
प्यारी इंदिरा तो आय हाय हाय हाय।
तो मतलब मैं अपने आप को बहुत सौभाग्यशाली मानता हूँ कि मुझे बहुत सा से गाने मेरे हिट रहे हैं जी।
इस चीज़ का राज क्या है कुलदीप जी कि आपने जितनी भी एल्बम्स करी हैं वो इतने सालों से इतनी कंसिस्टेंटली इतनी हिट कैसे दे रहे हो आप?
जी जी।
क्या मतलब
ये परमात्मा की कृपा और ये यही कहूँगा ये परमात्मा की कृपा, बाकी हमारी क्या औकात है जी। ये प्यार है, लोग कहाँ कैसे बोलते हैं ना कि जो दिल से निकलता है ना, जब वो दिल तक जाता है शायद वो यही कारण इसके पीछे रहा हो।
ये तो है, बिल्कुल है, ये तो आप तो कनेक्ट तो करते ही हो आप, बट क्या उस टाइम पे आप सेंस कर लेते हो जब गाना बन रहा होता है कि यार ये भाई ये जाएगा?
हाँ, जी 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 जी। अभी देखो मैं आपको बताऊं, दो हज़ार सत्रह की बात करता हूँ, पूरी एल्बम हमारी तैयार हो गई थी। राजीव नेगी हमारे बहुत अच्छे म्यूजिक डायरेक्टर हैं, उन्होंने बोला कुलदीप भाई मज़ा नहीं आ रहा कुछ यार, कि ये गाना रूमती पे बात हो कि, कि ये गाना उसी समय बनाया वहां पे कि ये रूमती गाना बनाते। मुंदो आए मिलदी शिमले रे बाजारे प्यारी रूमती ये उसी दिन जब हमने रिकॉर्ड किया उस दिन ये लग गया था कि ये बहुत बड़ा हिट होने वाला है। फिर थोड़ी सी मियाँ मिट्ठू वाली बात करूंगा भाई, 2017, 2018, 2019, 2020, 2021, आप बोलेंगे ज्यादा फैल रहा है, लोगों को भी लगेगा kuldeep sharma के इतने गाने हैं कि मतलब ये मैं आपको बताऊंगा अपने मुंह थोड़ा सा गंदा लगता है अपने बारे में बोलते कि मतलब मैं ही चला हूं उस दौर में।
हाँ।
2017, 2018, 2019, 2020, 2021, उसके बाद भैया जब ये चस्का आया है ना तो चस्के ने वाकई धमाल मचाया यार। उन बच्चों को मैं बहुत, हमारे छोटे भाई है अजय चौहान और अजू तोमर, इन बच्चों ने इतना अच्छा एल्बम गाया है जिसका कि मतलब मैं हाँ बहुत बहुत हाँ बिल्कुल, मतलब ये कहूं कि kuldeep sharma के जो उस थोड़ा सा जो बोलते हैं ना कि उस फ्लो को जो कम किया है वो ये एल्बम।
अजय जो हाँ, बहुत अलग धमाल मचा रखा है इन्होंने भी। क्या बात है, आप कितनी ऑनेस्टली बोल रहे हो यार।
बिल्कुल देखो मैं जो भी बात है updesh भाई, मैं गानों के बारे में बोला कि हाँ भाई ये गाना यहाँ से उठा के मैंने गाया, तो अपने बारे में बोलना चाहिए। जो गलतियां भी होती है ना जिंदगी में उसे मैं मतलब मानना चाहिए। मैं तो हर मंच पे कहता हूँ सर कि मैं आज से 24 साल पहले बहुत शराब पिया करता था। मुझे 2 बोतल शराब पिला दी जाती थी और प्रोग्राम करवा दिया जाता था। गवाह है मेरे पब्लिकेशन के डीडी भाई है मेरे एक, पाल जी हैं डीडी, हाँ पब्लिकेशन में उनसे कभी मेरी स्टोरी पूछना कि वो मेरे जो कपड़े हैं वो तीन तीन चार दिन के बाद घर में छोड़ने आते थे कुलदीप यार, क्योंकि इतनी शराब पी लेनी, वहाँ पे जो ड्रेस जो चेंज करनी वो वहीं भूल जानी और फिर वो घर पे आ जाना, और एक बोतल शराब kuldeep sharma को पिला दी जाती थी और पूरा प्रोग्राम करवा दिया जाता था।
शिम, अपर शिमला वाले जी, टीडी भाई।
तो मैं ये कहता हूँ कि भाई जिंदगी में अगर kuldeep sharma बना, मुझे डेट भी याद है updesh भाई, 14 नवंबर 2000 को मैंने सभी प्रकार के नशों से तौबा कर दी थी। आज पूरे 2024 जब नवंबर आएगा तो पूरे 24 साल हो जाएंगे। मैंने कभी भी किसी भी प्रकार का नशा नहीं किया और मेरे जैसा नशा कोई भी नहीं, किसी ने भी नहीं किया होगा, किसी भी आर्टिस्ट ने नहीं किया होगा। मैं कई बार तो स्टेज से गिर जाता था, गाते गाते। पर वो ये था कि उस समय आपको पता है कि इंटरनेट तो था नहीं, नहीं तो बड़े पूरे हिमाचल में जनाजे निकलते उस समय, तो वो रिकॉर्ड तो होता नहीं था। तो मतलब वो दौर रहा, ज्यादा तो नहीं रहा, चार पांच साल रहा, पर इतना पिया, इतनी हालत खराब थी। क्योंकि वो बोलते ना कि आदमी updesh भाई जब हिट होता है ना, शोहरत पचाने के लिए भी बड़ी ताकत चाहिए।
राइट।
वो शोहरत जो मिल रही थी, छोटी सी उम्र में शोहरत मिल गई, बहुत बड़ा हिट हो गया, वो स्टार बन गया, ऑडियो के जमाने में ही स्टार बन गया, तो वो लग रहा था कहीं ना कहीं कि वो पचाना मुझे मुश्किल हो गया था। फिर भाई वो दो हज़ार में जब मैंने छोड़ा, उसके बाद फिर kuldeep sharma फिर उसके बाद बनाए।
क्या बात है। तो इसकी बात ब- कर लेते हैं थोड़ी सी।
जी।
क्या वो चीज़ हुई कि जब आपको लगा कि नहीं भाई अब बहुत हो गया बस?
हाँ बिल्कुल, ये लगा भाई कि यार मैं अपने साथ क्या कर रहा हूँ, मुझे इतना लोग प्यार करते हैं। जब मैं अपने आप को देखता था कि मैं यार मुझे ना पैसे मिल रहे हैं, मुझे तो यूज किया जा रहा है। अब क्या होता था कि दो चार पैक जब पिला दिए तो चलो भाई आज गाना गाएंगे। कभी यार आ, गली चौराहों में लग गए गाने, कभी कहीं मानो आ, बियर बार में यार बैठे वहीं नाटी लगा दी। कई बार तो ऐसा होगा कि सड़क पे ही गाने लग गए। तो आप ये बताओ कि जिस बंदे के दस बारह कैसेट आ गए, जिसको एक लोग प्यार करने लगे, वो गली चौराहों में या हर कहीं गाने लग जाए तो उसकी मार्केट में फर्क पड़ेगा। तो वो कुछ बातें थी। और मेरी माता स्वर्गीय बेगी देवी शर्मा थे उस टाइम में, उन्होंने मुझे बोला बेटा इतना बड़ा डंडा लेके आए वो, और उन्होंने मेरी साइड एक ताश की जोड़ी फेंकी कि बेटा अब दारू तो पीता है, जुआ खेलना भी शुरू कर दे, अब यही रह गया, जुआ भी खेलना शुरू कर।
ओह!
तो वो कुछ ऐसा लगा। और ऑनेस्टली मैं आपको बताऊं, फिर मुझे निरंकारी मिशन का नाम सुना होगा आपने, मैंने गुरु धारण किया, वहां से जो शिक्षा मिली, उसके बाद भाई बोलते हैं ना कि कोई भी जिंदगी में, मैं मानता हूं updesh भाई, हम कुछ नहीं करने वाले होते हैं, ये करने वाला सब परमात्मा होता है, सिर्फ हमारे को थोड़ी सी कोशिश करने वाले करनी पड़ती है, बाकी तो ये चाहे तो पता नहीं आपसे अगले सेकंड में, अगले पल में पता नहीं कौन सी कैसी हरकत करवा दे।
जी बिल्कुल।
परमात्मा के चरणों से जब आप अरदास करते हो किसी भी चीज के बारे में, अपने लिए अच्छी कामना करते हो कोई, तो वो जरूर पूरी होती है। तो मैंने वही अरदास परमात्मा से की और गुरु महाराज ने ये छुड़ा दिया। उसके बाद भाई फिर मैंने जिंदगी में आज तक कभी भी पीछे मुड़कर नहीं देखा। और हर मंच पे मैं यही संदेश देता हूँ। कुछ शुरू में मैंने गाने गाए ऐसे कि जो उस समय तो अक्ल नहीं होती थी कि बीच में ऐसे शराब वाले गाने कुछ, तो मैं पिछले पंद्रह साल अठारह साल की बात मैंने एक अपने जिंदगी में एक प्रण लिया है कि जिंदगी में मुझे चाहे बॉलीवुड से ऑफर मिलती है, चाहे जितना मर्जी बड़ा बैनर हो, मैं कभी भी जिंदगी में जब तक मेरी सांसें चल रही है मैं कोई भी गीत ऐसा नहीं गाऊंगा जो कि नशे को प्रोत्साहित करता हो, समाज में नशे को करने के लिए उकसाता हो।
क्या बात है, क्या बात है, वेरी नाइस। जो आपने बताया अभी निरंकारी जी, यहाँ किसने जोड़ा आपको?
जी, ये मेरे अंकल जी होते थे, एक दलेर सिंह ठाकुर जी, बिलासपुर के आपसे, कुठेड़ा से।
अच्छा, कुठेड़ा है?
हाँ कुठेड़ा से, हाँ जी। तो वो आ, हम मशोबरा में रहते थे, तो बोलता है अरे बेटा तू इतना अच्छा गाता है, हमारे संगत में आकर। तो मैं फिर संगत में जाना शुरू कर दिया जी। तो क्या हुआ updesh भाई की संगत में वहाँ फिर हफ्ते में संगत होती थी, तो वहाँ तो मुझे मैंने भजन गाने तो मुझे वहाँ कम से कम तीन चार सौ रुपये मिल जाने। चस्का तो वो लग गया वहाँ पे, ज्ञान गुण तो उसके बाद की बातें हैं। मैंने बोला यार ये तो बड़ा अच्छा कमाई का जरिया होगा, पूरा महीने का खर्चा निकला, इतना अच्छा गाना मैंने वहाँ पे। तो मतलब कहूँ कि पहले वो ये लालच था, बच्चे को क्या पता होता, वो लालच था। फिर उस लालच ने जो दिया जिंदगी में, बाद में समझ आई कि नहीं यार ये तो किसी बच्चे को दिया जाता कि बेटा मैं तेरे को टॉफी दूंगा, ये दूध का गिलास पी ले। तो टॉफी तो वो इसलिए दी जाती थी कि वो बच्चा दूध का गिलास पी ले, पर वो आज पता लगा कि वो टॉफी नहीं थी, वो दूध का गिलास कुछ जिंदगी में और ही कुछ कर गया।
क्या बात है,
पर वहां से मेरी जिंदगी बदल के रह गई। फिर वहां से अच्छे विचार सुने, अच्छी संगत मिली। गुरु ने बताया कि यार तन मन धन इस परमपिता परमात्मा का है, कोई अच्छा गाता है वो नहीं गाता है, गाने वाला कोई और बैठा है। ये जो हम बोलते हैं कि आरती भी गाते हैं भाई हम, तन मन धन सब कुछ है तेरा, पर हम मानते नहीं हैं। ये गुरु ने सिखाया कि नहीं, जिंदगी में जो कुछ भी हो रहा है, कुछ अच्छा हो रहा है, वो इसी की कृपा है, इसी का सारी सौगात है। तो मतलब ये हुआ उस देश उसके बाद कि मतलब एक ऐसी आध्यात्मिकता पैदा होगी कि जिंदगी में जो कुछ अच्छा भी हो रहा था ना, उस शोहरत को पचाने की एक आध्यात्मिक शक्ति मिल गई, एक ताकत मिल गई कि नहीं यार, जो ये जो प्यार मिल रहा है ना, ये प्यार परमात्मा की कृपा से मिल रहा है, मेरी कोई औकात नहीं है। तो उसके बाद फिर वो दौर चलता गया।
क्या बात है, क्या बात है। कोई फिर भजन भी गाया इनके लिए?
बहुत सारे मैंने भजन गाए भाई, मैंने भेंटे गाई है, मैंने बहुत से शिव भजन गाए हैं, मैंने बहुत से निरंकारी भजन गाए हैं। मैं एक सुनाता हूँ आप।
मैं निरंकारी भजन सुनना चाहूंगा।
हाँ बिल्कुल, वो सुनाता हूँ। हो बांका स्वर्गी नजारा, हो बांका स्वर्गी नजारा, हो माता जी हो बाबा जी, तुसा आए ता आई खुशियां, बांका स्वर्गी नजारा। रज रज तकिया दिल नहीं भरदा, तीजो तकदा रहा दिल मेरा करदा, हो पाके दर्शन तेरा, हो माता जी हो माता जी, तेरी मुस्कान लाई खुशियां, बांका स्वर्गी नजारा।
क्या बात है, रोंगटे खड़े कर देते हो यार आप सच में, लिटरली।
Thank you, thank you, thank you, thank you.
क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत ही बढ़िया।
अलग ही जोन में भेज दिया था आपने एकदम ही ऊपर। <laughs> क्या बात है। राजीव नेगी जी की बात करते हैं, क्योंकि देखिए आपकी जिंदगी में ना बहुत सारे
जी। जी, बहुत से, मतलब मैं एक ऐसा सिंगर हूँ updesh भाई कि मैंने बहुत से म्यूजिक डायरेक्टरों के साथ काम, सबसे ज्यादा म्यूजिक डायरेक्टर के साथ काम किया है। राजीव नेगी के बारे में ये बताऊं कि वो मास्टरमाइंड है, वो मतलब म्यूजिक की इतनी अच्छी सोच है जो मतलब राजीव नेगी की एक बात मैंने देखी, राजीव नेगी और निविन नेगी की, और एक हमारे राजेश गंधर्व जी है, ये सिंगर को इतने अच्छे से गवाते हैं मतलब स्टूडियो में कि मतलब एक एक शब्द का ध्यान रखते हैं कि किस टाइप में गाना। मैं अगर मैं बात हूँ राजीव नेगी की मैं बात करता हूँ, मैं ये गाना गा रहा था स्टूडियो में, बोलो तेरी परोठी लगा रे डिया हो बाजा के बिंदिए जिए लाला। तो राजीव नेगी बोलते बोलते थोड़ा इसको ना लचक में गाओ, तेरी परोठी लगा रे डिया बाजा के बिंदिए जिए लाला, हाथों दी बैटरी बाएं चमको घड़ी रे बिंदिए। तो ये मतलब ये एक म्यूजिक डायरेक्टर की क्वालिटी होती है।
स्विंग स्विंग करने के लिए उन्होंने
हाँ, और बाकी जो परमात्मा की कृपा से ये कश्यप साहब से भी बड़ा सीखने को मिला कि कश्यप साहब से पहली बार जब मैंने माइक पे गाया तो उन्होंने बताया कि कुलदीप बेटा जब हाई रेंज पे गाना तो पीछे होना है माइक से, और जब कोई सॉफ्ट गाना तो थोड़ा सा आगे होना। जो माइक सेंस जो सिखाई है वो कश्यप साहब ने सिखाई है। और बाकी मैं राजीव नेगी की बात करूँ कि वो बहुत ही अच्छा काम करता है, बहुत बढ़िया, बहुत अच्छे अच्छे गाने हैं।
बनारसा में सीखी। तो राजीव नेगी जी को हमने बुला रखा है, पर ही इज लाइक कि भाई मैं कैमरे के आगे बोल नहीं पाऊंगा, <laughs> मैं बोल नहीं पाता हूँ।
<laughs> जी जी।
But thank you so much, आपने उनके बारे में भी शेयर किया। चलिए आप नहीं आ पा रहे, कोई बात नहीं, आपका जिक्र यहाँ हो जा रहा है। राजीव नेगी जी के साथ आपने कौन कौन से एल्बम्स करे?
राजीव नेगी के साथ मैंने करा धमाका 2017, धमाका 2018, जिसमें शिल्पा शिमले वाली गाना है, बढ़िया जो तुड़का है, डब्बा टीन दा बजाना, वो एल्बम महाराज इत, पूरे नॉर्थ इंडिया का बहुत बड़ा एल्बम है वो।
ओह, शिमले वाली है,
तो उसके बाद फिर गाया बिमला तेरे होटले, चंडीगढ़ हरी छोरी, मतलब वो एल्बम भी बहुत बड़ा, वो एक मान के एक दिन में वो मतलब एक पहाड़ी सिंगर्स के लिए बड़ा, एक दिन में वो महाराज वो कोई 3-4 लाख व्यूज हो गए थे एक दिन के अंदर।
बिल्कुल, तो
तो बहुत होता है जेन्युइन जो होते हैं, फेक तो चलो जितने मर्जी ले लो ना, पर हाँ नहीं सच्ची बता रहा हूँ आपको, हाँ रियलिटी है।
रियलिटी है,
एक दिन में अगर कोई गाना पहाड़ी हिमाचल का गाना 3-4 लाख व्यूज होते हैं तो वो बहुत बड़ी बात होती है।
बड़ी बात है।
वो ऑडियो ऑडियो वो अगर मैं, मैं अपने चैनल पे मैंने एक दो, दो चैनल पे डाल रखा तो 12 मिलियन है वो ऑडियो, सिर्फ वीडियो नहीं बना है उसका, ऑडियो ऑडियो, और उसके काट काट के गाने डाले हैं।
ऑडियो ऑडियो
अब बिमला तेरे होटले 16 मिलियन होने वाला है, शिल्पा शिमले वाली 26 मिलियन होने वाला है, बढ़िया जो तुड़का हमने उसका वीडियो नहीं बनाया और लोगों ने कईयों ने चढ़ा के वो 7 8, कईयों में 10, कईयों में 12, ऐसे चल रहा है। बढ़िया कोई तुड़का, मतलब मैं अपने आप के लिए इतना अच्छा गाना मानता हूँ कि मतलब जो दुबई में अभी शो करके आया हूँ भाई, वो इस गाने की बदौलत है कि बढ़िया के नो तुड़का उन्होंने जब मैं वहाँ गया कि कुलदीप भाई यार हम आपके तीन ही गाने सुनते हैं, शिल्पे शिमले वाली ये बढ़िया जो तुड़का लाना, वो हमीरपुर और अपना मंडी के लोग रहते हैं वहाँ पे दुबई में, उन्होंने वो प्रोग्राम करवाया था।
इस वक्त। ठीक है।
तो ज़िंदगी में पहली बार कोई हिमाचली माटी की नाटी गाने वाला बंदा पहली बार दुबई में शो करके आया और इस गाने का दो तीन गानों का बहुत बड़ा रोल रहा है।
अच्छा, चलिए थोड़ा विस्तार में बात कर लेते हैं फिर।
जी। जी जी।
आपने बोला कि हिमाचली माटी की नाटी, अरे वाह क्या सही राइम किया आपने है।
हाँ हाँ जी हाँ।
ये तो आप इसको गाना बना दो।
जी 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 बिल्कुल सही।
<laughs> बड़ा सही है।
जी।
ये कैसे हुआ दुबई वाला जो अभी हुआ, आपने परफॉर्म किया अभी?
हाँ जी, हाँ जी। मेरे फ्रेंड है जी पंकज शर्मा जी जो नालागढ़ में रहते हैं, हमारे बिल्कुल भाई है, तो उनके मित्र वहाँ रहते हैं। तो उन लोगों ने पंकज शर्मा जी को फ़ोन किया कि यार भाई कुलदीप भाई के गाने बड़े हम सुनते हैं, तो हम चाहते हैं कि कुलदीप भाई का यहाँ पे प्रोग्राम हो, तो अगर हो पाता है। मैंने बोला यार हो नहीं पाता, करेंगे यार, पहली बार ये मौका मिल रहा है। बोलते जी फिर पेमेंट वगैरह का, बोले यार पेमेंट पूमेंट का जो भी है जैसा भी है कर लेंगे, पेमेंट का नहीं है, पेमेंट अगर वहां से कम भी मिलेगी तो चलेगा, अभी पहली बार विदेश में जाना, देखो सच्चाई बतानी चाहिए अपनी। तो उन्होंने कहा कि यार कुलदीप भाई हम इतना आपका इतना दे पाएंगे हम आपको। तो पंकज शर्मा जी ने वो डन कर दिया भाई ने हमारे, और हम फिर यहाँ से पाँच सात लोग गए और हम आठ दस दिन वहाँ रह के आए, और वो इतना हिट वहाँ प्रोग्राम हुआ। म्यूजिशियन मैं नहीं ले गया था क्योंकि अब आपको पता है पहली बार उनका इतना बजट भी नहीं बन पा रहा था, तो वहाँ हमने ट्रैक पे गाया, पर लग ही नहीं रहे, आपने देखना हो वीडियो, लग रहा है कि यार लाइव चल रहा है, और देखो गाया तो लाइव ही है, सिर्फ रिदम पीछे बज रही थी, तो बड़ा मजा आया। और नेक्स्ट टाइम उन्होंने बोला कि कुलदीप भाई हमारे को पता नहीं था कि इतना, हालांकि उन्होंने टिकट रखी थी वहाँ पे शोज़ की जिसमें वो प्रोग्राम हुआ, तो उन्होंने बोला कि अब यार ओपन करेंगे इस प्रोग्राम को, बारह पंद्रह सौ लोग हमारे इकट्ठे हम करेंगे इसमें दो हज़ार, फिर ओपन करेंगे आपका प्रोग्राम, और बड़ा मजा आया।
क्या बात है, क्या बात है। तो वहां पे चले बढ़िया बढ़िया को तुड़का लगाया वहां पे भी?
शिल्पा शिमले बढ़िया जो तुड़का, और बहुत मजा आया जी।
थोड़ा सा बढ़िया तुड़का लगाए दो ना।
हाँ जी। होई ना बढ़िया जो तुड़का लाना ठेके दारणिए, हो ठेके दारणिए, हो साज, ये, ये लाइन आपके लिए, हो साज के परोणे तेरे हो ठेके दारणिए, हो ठेकेदारणिए।
सारियां ठेकेदारनियां खुश होनियां अज्ज।
कुलदीप भाई, लोअर Himachal की लैंग्वेज भी आती है? मतलब बोली आती है?
नहीं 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 बोलनी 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 नहीं आती, पर गाना मैं गा लेता हूँ बढ़िया।
बो, बोल भी पाते हो?
<laughs> हाँ समझ तो जाता हूँ।
समझ लेते हो कोई क्या बोल रहा है बंदा?
जी जी, इसके पीछे भी स्टोरी, मैंने एक काला घाघरा गाना फोक सॉन्ग आपका, जब मैंने ये गाया तो बहुत बड़े बड़े सिंगरों ने मुझे, अरे भाई यार लग नहीं रहा कि यार ये अपर का सिंगर गा रहा है।
हाँ तो बड़ा
मैंने बोला ये प्रभु की कृपा है भाई, वही आप वाली बात की यार लैंग्वेज आपको आती है। तो मैंने वो भी दो लाइनें मैं आपको सुनाता हूँ, बड़ा वो यार बहुत अच्छे से गाया। हो काला घघरा सी आई के, हो सी आई के, तो बन पानी जो चलिए मैं तेरी सो, हो तो बन पानी जो चलिए, हो मत जांदी तो बनी तू मेरी ए, होए होए मेरी ए, आगे राजियां दा बेड़ा ए।
क्या बात है, क्या बात है। सच में नहीं लगता है कि ये किसी अपर सिंगर ने गा रखा है।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
सबसे पहला शो आपने कहाँ किया था जब आपकी एल्बम हिट हुई थी, जब आप रिकॉग्नाइज हुए थे कि
पहला तो मैंने मतलब जो मतलब एक हाँ जो मतलब एक पेमेंट वाला शो ये था जी, बिल्कुल कमर्शियल जो शो था, ये मूल माहूनाग जी मेला होता है मंडी में, वहाँ ये 2001 में मतलब कीबोर्ड हमारे लिए ऐसा होता था उस समय, यार क्या बात है यार कीबोर्ड पे गा रहे हैं यार, यार क्या बात है, वो पूरा पैड देखते थे, पैड है क्या बात है।
मेला बोल रहा हूँ मैं, कमर्शियल।
तो वहाँ से पहली बार हम बीस हज़ार रुपये पेमेंट मिली उस समय। वहाँ पे एसडीएम होते थे गोपाल जी, जो डीसी किन्नौर भी रहे बाद में, तो एडीसी मंडी भी रहे, तो उन्होंने हमको बीस हज़ार रुपये दिए थे।
अच्छा,
और वो पेमेंट हम 2002 में बीस हज़ार महाराज, बहुत बड़ी पेमेंट थी वो।
क्या बात है।
हाँ 2002 में बहुत बड़ी पेमेंट, तो वो बहुत हिट नाइट वो हुई थी। पहली बार हमने कीबोर्ड पे, एक लड़का और था मेरे साथ, नरेश भारद्वाज सिंगर है, हिमाचली, बड़ा अच्छा गाता है लड़का वो, कुरसोग का, तो हम दोनों ने वो प्रोग्राम किया था। तो वहां से फिर वो दौर शुरू हुआ प्रोग्राम का।
उस शो को करने के बाद क्या क्या ख्याल आए थे? कुछ कुछ याद है कि भाई जब वो इतना बीस हजार रुपए की पेमेंट तो आ गई, ठीक है, लोगों का प्यार ऑब्वियसली मिला होगा।
नहीं नहीं, हाँ जी हाँ जी, नहीं ख्याल फिर हुआ है कि फिर वो बाजा तबला रह गया जी। मैं सच बताऊं आपको, मैं आज भी मुझे हारमोनियम पे गाने का जो मज़ा है वो कहीं नहीं आता है। पर उसके बाद लगा कि नहीं यार अब तो कीबोर्ड पे ही गाएंगे, अब हम अपना एक बैंड बनाएंगे। फिर हमने एक अपना बैंड बनाया अपना, फिर उसके बाद फिर प्राइवेट सरकारी, फिर वहाँ से दौर शुरू हो गया जी प्रोग्राम
आप इतने सालों से इतने हिट गाने दे चुके हो, Himachali culture को कहाँ कहाँ नहीं प्रमोट कर रहे हो आप, राइट? कब आपको लगा कि जब आप लाइव शो कर रहे थे कि यार यहाँ पे जाके अब वैल्यू जो है मेरी सही लगाई इन लोगों ने?
का। हाँ बिल्कुल updesh जी, मैं आपको बताऊं कि उत्तराखंड में जो एक मतलब अमाउंट के तौर पे, अमाउंट मैं नहीं बताऊंगा आपको क्या, पर जो लगता है कि नहीं यार ये एक स्टार वाला पैसा जो मिलना चाहिए वो मिल रहा है।
ऑब्वियसली।
ऐसा नहीं है कि हिमाचल में भी जो हम प्रशासन में यहाँ जो मिलता है वो भी ऐसा नहीं सम्मानजनक है, पर और बेहतर वो हो सकता है।
हाँ, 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 हाँ।
तो मतलब उत्तराखंड में लगता है नहीं यार वहाँ का स्टारडम, जब वहाँ प्यार करते हैं लोग और फिर जो पेमेंट की बात होती है, लगता है कि नहीं यार कुछ जेब में आ रहा है और थोड़ा स्टार वाली फीलिंग होती है कि नहीं यार ये पैसे मिल रहे हैं।
तो मैं आपको बताऊं, मैं 4 साल उत्तराखंड रहा हूँ, देहरादून रहा हूँ मैं।
जी।
वहाँ मेरे बहुत सारे दोस्त हैं, तो उनसे पूछो ना कि हिमाचल सुनते हैं आपके गाने लिटरली, और वो बोलते हैं favourite singer from Himachal Kuldeep Sharma, ऐसा ऐसा आता है उनका।
हाँ, थैंक यू, थैंक यू.
तो वहाँ पे इतना ज़्यादा क्रेज कैसे है कुलदीप भाई?
ये परमात्मा की कृपा है भाई। मैं ये कहूँगा कि उनसे हमारा कुछ कल्चर मिलता है, जो जैसे बीट है, नाटियों की बीट है, तो बाकी तो ये बताऊंगा कि कृपा है बस ये जो आपको एक स्टेट इतनी, मतलब ये कहूँ कि आपको कि वहाँ साल में अगर आपके दस बारह बारह पंद्रह प्रोग्राम हो गए तो ये मान के चलो कि आपने अच्छा खासा अपना काम कर लिया।
राइट, राइट, बढ़िया, वाह क्या बात है।
हाँ, अगर बारह प्रोग्राम आपने उत्तराखंड के लगा दिए साल में तो ये मान के चलो कि हिमाचल के वो पच्चीस प्रोग्राम हो गए। हाँ, इतना फर्क है, इतना।
ओह, इतना प्यार मिलता है उत्तराखंड से दोनों तरफ से, मतलब
हाँ, दोनों तरफ से जो मिलेगा अमाउंट के हिसाब से जो मैं वो जी मिलता और हाँ बिल्कुल बिल्कुल।
क्या बात है, क्या बात है। लोगों का तो प्यार मिलता ही मिलता है और प्रशासन की तरफ से भी। कुलदीप भाई, आपकी जो आ, शादी हुई है वो लव मैरिज है?
हाँ, लव मैरिज है जी बिल्कुल।
क्या बात है, दिखता भी है वो जो आपके वीडियोस आप लोग इंस्टाग्राम पे डालते हो।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, लव मैरिज।
कहाँ मिलना हुआ अभी से?
ये देखो जी, मैं पहला एल्बम रेणुका जी में शूट हो रहा था, नीरू चाली घूमती, तो जो मेरी वाइफ है वो वहाँ आए थे।
हाँ।
उससे पहले हुआ कि मेरी अपना शारदा शर्मा जी सिंगर हैं, तो उनका प्रोग्राम उनके घर पे था, उससे कोई दो तीन साल पहले, 2001 की बात है। तो वो लड़की वीना शर्मा शारदा शर्मा से मिलती है तो वो बोलती है कि मेरे कुलदीप भाई, मेरा फेवरेट सिंगर kuldeep sharma है। तो वहां से वो एक आ, मतलब एक कि हाँ भाई कुलदीप ने भी आना था पर किसी कारणवश मैं लेके आना था साथ में, पर नहीं आया। तो क्या हुआ कि 2003 में जब वो लड़की मुझे मिली वहां पे, जब पहली शूटिंग हो रही थी, तो उन्होंने लड़की ने कहा कि मैं आपको बहुत पसंद करती हूँ। वो नाइन्थ में उस टाइम पढ़ती थी वीना। तो उन्होंने बोला कि मैं आपकी, मैं आपको बहुत गाने आपके सुनती हूँ। तो बस वहाँ से वो लगा कि नहीं यार लड़की बहुत अच्छी है kuldeep sharma। बस उसके बाद फिर ये कहूँगा भाई कि ज़िंदगी में मैं हर मंच पे भी कहता हूँ कि जो एक मातृशक्ति होती है, पहले परमात्मा ने मुझे माँ के तौर पे एक ऐसा माता दी कि जिसने मुझे, जिसको देख देख के मुझे गाने का शौक पैदा हुआ, और उसके बाद परमात्मा ने जीवन साथी मुझे ऐसे दिया कि जिसने मुझे समझा। वो बहुत अच्छा गाती भी है, बहुत अच्छा डांस भी करती है, बहुत शौक, बोलते हैं कि एक म्यूजिक का बड़ा शौक है। तो सोचो उन्होंने अपने सारे शौक को, और मैं आपको पढ़ाई की बात हूँ कि वो हमेशा टॉप उसने किया लड़की ने, पर ये कहूँ कि वो मतलब बोलते हैं ना कि अपने सारे शौक, अपनी सारी पढ़ाई को पूरा kuldeep sharma को बनाने में उस लेडीज ने लगा दिया पूरा काम। अगर मैं हर मंच पे कहता हूँ, हर बार कहता हूँ कि अगर मैं स्टार बनाऊँ, आज तो बहुत बड़े nati King कहते हैं, सुरों का सम्राट कई बार कह देते हैं कई जगह, तो मतलब मैं 2007 में जब मेरी शादी हुई उसके बाद ही मैं स्टार बनाऊँ, क्योंकि वाइफ का बहुत बड़ा हाथ होता है। किसी बोलते हैं ना, किसी कामयाब आदमी के पीछे एक किसी लेडीज का हाथ होता है।
इंसान के पीछे।
मेरे पीछे तो दो दो लेडीज का, साथ में सतगुरु चार चार लेडीज का, मतलब एक सतगुरु माँ के रूप में भी एक हमें माता मिली है। उन मतलब बोलता हूँ कि मातृ शक्ति का बहुत बड़ा आशीर्वाद जिंदगी में रहता है, चाहे किसी को भी आप किसी की भी जर्नी उठा के देख लो।
तो उनका इन्वॉल्वमेंट रहता है आपके पूरे इसमें?
बहुत ज्यादा, बहुत से गाने उन्होंने मेरे डायरेक्ट किए हैं वीडियो, और बहुत से गीत में जैसे लिखते हैं बीच में तो उसमें बड़ा हेल्प रहती है।
अच्छा।
और बाकी तो स्टेज पे मैं आपको बताऊं कि जब मैं कई बार जोश जोश में, जब कई बार मैं स्टेज पे होश खो बैठता हूँ, कई बार पूरा गाता हूँ कि कई बार बातें ज़्यादा हो जाती है तो फिर वो दूर खड़ी होती है, वो पूरा पूरा। कई लोग तो ये कहते हैं कि यार kuldeep sharma थोड़ा ना प्रोग्राम करता है, तो kuldeep sharma की वाइफ कर रही होती है पीछे प्रोग्राम, नहीं पता चलता नहीं कई बार।
पूरा ऑर्केस्ट्रेट वहां से होता है सारा।
हाँ थोड़ा, हाँ, और फिर नहीं यार ज़्यादा कि मैंने ज़्यादा बोलना, कई बार ऐसा होता है कि ज़्यादा ही बोलना शुरू कर देते हो, गाना भी रोक दिया बीच में, अब उधर लोगों का मूड बना है ना, नाटी डालने का, और मैं अपनी बातें सुनाने लग गया कि नहीं कंटिन्यू रखो। तो मतलब वो एक वहां से आइडिया मिलता कि मैं बिल्कुल सही जा रहा हूँ। जब उसकी मुस्कान होती है कि हाँ ठीक है, जब हंस रही है तो ठीक है, मुझका मतलब ठीक चल रहा है, बस चले रहो चले रहो चले रहो। तो उसमें क्या होता है कि बहुत बड़ा एक सहयोग मिल जाता है।
तो बेसिकली स्टूडियो के अंदर कैसे कह सकते हैं, स्टूडियो के अंदर म्यूजिक डायरेक्टर डायरेक्ट करता है kuldeep sharma जी को कि अच्छा ऐसे सही जा रहे हो, ये लचक के साथ गाओ, ऐसे गाओ, और लाइव शो में मैम।
हाँ जी जी, kuldeep sharma की कभी भी बीना शर्मा ने तारीफ नहीं की आज तक, बहुत कम उसके मुंह से तारीफ निकलती है।
अच्छा,
जी, बहुत कम तारीफ निकलती है। तब पर मैं इसको अपने लिए आशीर्वाद मानता हूँ, क्योंकि updesh भाई जिंदगी में तारीफ करने वाले तो बहुत मिल जाते हैं, पर आपकी जो गलतियां जो होती है ना उसको बताने वाले बहुत कम लोग होते हैं। मैंने आपको बताऊं कि मैंने बहुत कुछ जो मैं सीख पा रहा हूं जिंदगी में, वो एक ऐसा जीवन साथी मेरे पास है कि वो मुझे बिल्कुल सही मेरा आईना दिखा देता है। अगर अभी मैं कोई गलती करता हूँ, बातों में कर दूं या किसी, मैं कई बार दो-दो घंटे खड़ा रहता हूं तो मेरी वाइफ पीछे खड़ी होती है, उनको कुछ नहीं लेना भैया आपसे, ये खड़े हैं ना आपके लिए फोटो लेना, तो आप थोड़ा हंसते हंसते हुए फोटो होनी चाहिए। आप जितने मर्जी थक जाओ, आपको फोटो सबके साथ लेनी पड़ेगी जब आपके लिए वो आए हैं।
क्या क्या बात है।
बहुत सारी चीजें,
तो बेसिकली वो पूरा हर एक चीज का ध्यान रखते हैं, उनको नहीं लेना देना कि kuldeep sharma।
हाँ वो जी जी, नहीं नहीं नहीं, जब आए हैं देखो ना जी, रोजी रोटी भी यही है। और अब एक बारहवीं फेल आदमी को लोगों ने आज क्या बना रखा मुझे पता है ना। वही तभी तो निकलता है बार बार भाई कि कौन पूछता था तेरी बंदगी से पहले, बुझा हुआ दिया था तेरी रोशनी से पहले। तो यार ये तो मेरे भगवान है, इनके लिए तो मुझे चाहे दो घंटे भी खड़े रहना पड़ेगा, तीन घंटे भी खड़ा रहना पड़ेगा, क्योंकि kuldeep sharma को बनाने वाले वो लोग हैं।
क्या बात है, बहुत ही बढ़िया। मुझे ऐसा लगता है कि kuldeep sharma जी अगर एक सिंगर नहीं होते तो एक रेडियो जॉकी ज़रूर होते,
<laughs> हो पता नहीं जो शायद आपको <laughs> हो सकता है।
क्योंकि मैंने रेडियो में काम किया है और रेडियो में ना आरजेस को ना एक चीज़ सिखाई जाती है कि क्लाइंट इंटीग्रेशन, कुछ आरजे मेंशंस होते हैं।
हाँ हाँ जी,
आरजे मेंशन ये हुआ कि एक तो नॉर्मल आप सुनते हो रेडियो पे, जो मैं बोल रहा हूँ ये चल रहा है नॉर्मल, बीच में आपने देखा होगा कि वो ऐड भी करते हैं किसी चीज़ की, तो उस तरीके से वो कर जाते हैं कि मतलब लगे नहीं कि वो ऐड है और लगे कि वो लिंक है।
हाँ हाँ। <laughs> अच्छा लिंक है।
तो आपके मैंने जो लाइव प्रोग्राम्स देखे हैं, काफ़ी सारे अटेंड भी किए हैं खुद मैंने। क्या होता है मेले में होते हैं कुछ स्पॉन्सर्ड प्रोग्राम्स भी होते हैं, राइट?
जी जी
आप वो आर्टिस्ट हो, अगर फॉर एग्जांपल आप स्पॉन्सर्ड उसमें आए हो, आप मेक श्योर करते हो कि जो भी ब्रांड है उसका जो माहौल है वो गा, गायकी से तो आप माहौल बनाते ही बनाते हो, उस ब्रांड का जो आप माहौल बना देते हो ना, मुझे वहां से लगा था, मैं क्या भाई साहब ये अगर गायक नहीं होते ना तो ये आरजे ऐसे तगड़े वाले होते और किससे खुश रहते।
जी जी, थैंक यू थैंक यू
आपकी ना भी कुछ एक वीडियोस बहुत वायरल हो रही थी किसी की शादी में, किसकी,
जी। अच्छा जी, अच्छा। हाँ रघुवंशी। <laughs> हाँ जी, हाँ जी।
कैसा रिलेशन है उनके साथ, कब से?
अब बिल्कुल ये रघुवंशी की बात करूं तो एक बार सुंदरनगर में प्रोग्राम था, तो वहाँ पहली बार मिलना हुआ था। बहुत मतलब ये कहूँ कि वाकई बोलते हैं ना कि एक प्रभु की जो कृपा होती है ना, वो पूरी बरस रही है कि आज रघुवंशी को पूरी दुनिया आज सुन रही है।
हम्म,
बहुत अच्छा भाइयों वाला रिलेशन है। भाई ने मुझे फ़ोन किया कि कुलदीप भाई यार आप मुझे नहीं बस आप चाहिए मुझे, और मैं बोला कि मैं आऊँगा यार ज़रूर आपके उसमें। उनका बड़ा प्यार है। मतलब ये कहूँ कि जो उस लड़के ने हमारे हिमाचल प्रदेश के नाम को जो रोशन किया है, वाकई आज पूरी दुनिया में आज डंका बज रहा है।
क्या बात है। आपकी वीडियोस में एक सरदार जी होते हैं, कौन है वो?
जी जी, वो है हमारे डायरेक्टर जी दर्शन खालसा जी, वो उनको बड़ा पसंद करते हैं। एक एक सरदार और जो डांस करते हैं बड़ा पगड़ी को घुमा के, उसका नाम है अपने लड़के जगतार।
अच्छा, अभी अपकमिंग क्या चल रहा है?
हाँ जी हाँ जी। अभी बिल्कुल जी धमाका 2024 की तैयारी है, और उससे पहले एक मेरा आएगा दुबई वाला टूर।
अच्छा,
जो मुझे जब पता लगा कि दुबई में जाने वाला हूँ, तो पंद्रह दिन पहले मैंने राइटर हरिकिशन वर्मा को बोला कि भाई यार दुबई पे कुछ गाना लिख दे, अब जाना तो है ही, तो शूटिंग करके भी आ जाएंगे।
हाँ।
तो वो गाना बहुत जल्दी रिलीज करेंगे, दुबई वाला टूर।
आप जब खुद सुनते थे म्यूजिक या उस टाइम आप किनको सुनते थे?
हाँ जी। मैंने जी के एल सहगल साहब को, मतलब मैं अगर मैं सच्ची बात को बताऊं तो मतलब उनसे बेहतर नाटी मुझे किसी की नहीं लगी आज तक। कृष्णलाल सहगल जी, और उनकी जो एक अंदाज है उस नाटी का, जो तो एक जो जो मतलब एक बताऊं कि नाटी का अब अपनी अगर बात करूं तो मैंने जब से रिमिक्स करना शुरू किया तो दायरा बढ़ गया एक नाटी का।
क्या खास बात लगती है उनकी आपको?
kuldeep sharma को आज सब जगह जानते हैं, तो क्योंकि हमने शब्दों को थोड़ा हिंदी करके, अब मानो अब मैं दरोगा जी गाना है, हाँ दरोगा जी, वो मैं सुनाऊंगा बाद में आपको, बहुत बड़ा हिट हुआ, इतना बड़ा हिट हुआ कि सुनंदा शर्मा ने इसमें वीडियो नाच के पंजाबी सिंगर, हाँ, तो मतलब सहगल साहब जो गाते हैं, और मैं थोड़ा सा एक गाना उनका सुनाता हूँ आपको।
देखा मैंने वो।
घोड़िया केलटी बिलड़े बनो देखने जो गाना बे मुई टारोआ, हो मुंगड़ी बे जो गेना रोए कानो मुंगड़ी जो गेना। मतलब उनकी आवाज जो है वो सीधी यहाँ लगती है।
क्या बात है,
तो मतलब कहीं ना कहीं, और मेरे लिए आप मैं बताऊं बहुत सौभाग्यशाली अपने आप को मानता हूँ, जब मैं पहली बार उनसे मिला था तो मैंने गोरखी वाला भी उनका गाना है, ये ट्रेडिशनल उन्होंने गाया है। तो बोलते कुलदीप बेटा कब के जन्म है तुम्हारा? मैंने बोला जी 77। बेटा मैंने 72 पे ये रेडियो से गा दिया था। तो उन्होंने मुझे भी, उन्होंने भी मुझे एक कॉम्प्लीमेंट दिया था कि बेटा तू यार गॉड गिफ्टेड है यार।
क्या बात है।
हाँ, तो मेरे लिए वो इतना बड़ा, मतलब मेरे लिए मतलब इससे बड़ा कोई मतलब बोलते ना कि एक अवार्ड नहीं था कि जो नाटी वो गाते हैं ना, वो आदमी मुझे बोल रहा है कि कुलदीप तू यार वाकई एक मतलब एक गॉड, गॉड गिफ्ट है गाने का जो मिला है तुम्हें। मैं बोलता हूँ कि जी वाकई updesh भाई ज़रूर आप उनको भी बुलाएं यार, इतना मज़ा आएगा।
मैं उन उनसे
मैं भी गुरुजी से रिक्वेस्ट करूंगा कि ये इंटरव्यू जब देखेंगे वो, कि आप ज़रूर आएं और आप अपने, क्योंकि आप जितने अच्छे से updesh भाई मैं देख रहा हूँ, मैं पहली बार आपसे मिला हूँ, जितने वाकई यार आप बाल की खाल निकाल देते हैं आप, मतलब ये कहूँ कि, अ, आर्टिस्ट की पूरी जर्नी आप दिखा देते हैं अपने अपने, बड़ा अच्छा अंदाज आपका है। तो मैं चाहता हूँ कि गुरुजी के बारे में भी लोग जानें। जैसे आपने एस डी कश्यप जी का मैंने वो पूरा देखा, कश्यप साहब ने पूरी हिस्ट्री जो जिस अंदाज से आपने उनसे बयान करवाई, वाकई एक, एक भी एक बोलते हैं ना कि ये भी एक जादूगरी होती है, तो वो जादूगरी आपके पास है। तो मैं चाहता हूं कि वो ज़रूर आप, अ, सहगल साहब को भी, अ, बुलाएं।
अब मैं आपको बताऊं, बुलाएं कि तो बात बाद में, मैं कब से उनसे बात हुई है मेरी, बट आई थिंक वो बिजी चल रहे हैं थोड़े से, और uh, ना नहीं किया उन्होंने, हाँ भी नहीं किया उन्होंने, अभी केस पेंडिंग है मेरा।
<laughs> जी। जी। अच्छा। जी, जी, नहीं जी, बिल्कुल जाइए।
तो अगर आपकी बात हो कभी तो आप,
जी नहीं नहीं, मैं करूंगा, मैं करूंगा बिल्कुल। मैं तो आपके माध्यम से इसमें भी कर <laughs> हाँ जी जी बिल्कुल।
हम दिल से चाहते हैं हम वो आए, क्योंकि उ-, उन्होंने वो
नाटी को जो उनका, उनको जो, उनका जो गाने का अंदाज है, और एक हमारे होते थे स्वर्गीय अपना ठाकुर कृष्ण सिंह जी, उनका भी थोड़ा सा मैं आपको सुनाता हूँ उनको भी। बोलो तुम्हें मनोरे बोलो कपटी रति रामा हमें जियो रे खेड़े रति रामा मीठे बागरे केड़े रति रामा तेरी मुए बे बोलो खातर रति रामा तेरी मुए बे बोलो खातर रति रामा पोषो मागरे शेड़े रति रामा। ये ऐसे ऐसे कलाकार हैं हमारे, थे हमारे, जो रोंगटे खड़े हो जाते थे इनको सुनकर। पर वो जमाना ऐसा हुआ करता था कि उस समय ये फिर पब्लिसिटी होती तो वो कहीं के कहीं होते। जी।
राइट। एक लेजेंडरी कलाकार हैं हमारे बिलासपुर के, अब तो स्वर्गीय हैं, गमरी देवी जी।
जी जी जी।
आपने जो उनका वो गाना गाया खाना पीना उन, उसके बाद से जो वो बजता है आज भी, आ, बहुत कम लोग थे जिन्होंने ना गमरी देवी जी को, को सुना, मतलब इतने बड़े लेवल पे, you know कि इतने लेजेंडरी कलाकार वो, और आपका गाना अब हर फंक्शन में बजता है ना जब, तो कहीं ना कहीं उन, उनको आपने उस तरीके से।
हाँ जी, हाँ जी। जी जी। हाँ, काफ़ी। जी जी। सुना था ना। हाँ जी, हाँ जी। जी जी। जी जी। जी जी। जी जी। चलो जी, मैं अपना बहुत बड़ा सौभाग्य मानता हूँ कि इतनी जो लेजेंडरी हमारी कलाकार थी उनके लिए मेरी छोटी सी आहुति होगी।
किसने किया था ये वाला?
ये राजीव नेगी की म्यूजिक में मैंने बनाया था ये गाना। हाँ, धमाका 2018।
अच्छा, सुनाएंगे दो लाइनें?
हाँ बिल्कुल बिल्कुल। नाचने के नच गई बंदलरी गंबरी, नाचने के नच गई बंदलरी गंबरी, ढोलकी बजाई गया संता हो गंबरिए, खाना कमाना नंद लेनी हो, खटड़े नी खाने मिठड़े नी खाने, खाने बगारे केड़े हो गंबरिए, खाने बगारे केड़े हो।
क्या बात है, क्या बात है।
Thank you, thank you.
तो ये स्टाइल वाइल कब आया?
ये बिल्कुल मैं देखो जी, मैं आपको बताऊं, मैंने जैसे पहले भी बात करी थी आपसे कि मैं कभी भी जो अपने लिए कपड़े जो लेता हूँ मैं नहीं डिसाइड करता हूँ, मेरी वाइफ ही डिसाइड करती है। मैं अपने लिए कुछ भी नहीं ले सकता हूँ, जो वो डिसाइड कर दी, उसको पता है कि इस पे क्या अच्छा लग रहा है। मैंने छोड़ दिया, मैंने तो वो मेरा जो ये देख रहे हो आप नीचे से ऊपर तक जो स्टाइल बना है, जहाँ कब जाना क्या करना, तो वो वही शॉपिंग करने हम जाते हैं, तो वो जो मुझ पे लगा कि नहीं आप पे ये अच्छा लग रहा है, ये मैं बोलता नहीं यार ये वाला ले, नहीं नहीं आपको नहीं पता, मतलब ये कहूँ कि मतलब एक मैं बिल्कुल मान लेता हूँ, ठीक है मैडम जी आप ही लो। तो जो ये स्टाइल जो बनाया है ये भी इसमें भी पूरा का पूरा सौ में से सौ नंबर पूरे मेरी वाइफ को जाते हैं।
कुलदीप भाई एक बात पूछूं आपसे, आप पहली बात तो नाराज मत होना, इतना सोना आपने अपने ऊपर ये पहन रखा है, कभी डर नहीं लगता है यार?
जी। नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं है बिल्कुल। हमारे हिमाचल में तो बड़े अच्छे लोग रहते हैं। हाँ ज़रूर, कभी जब बाहर जब जाता हूँ थोड़ा सा मतलब ये कि जब ऑडियंस में जाते हैं तो, तो फिर थोड़ा सा ध्यान रखते ही, तो मुझे प्रशासन भी बोलता है यार आप ना थोड़ा लोगों में मत जाया करो, किसी ने एक ही चैन मतलब कोई कुछ भी हो गया आपको थोड़ा दिक्कत हो सकती है, तो थोड़ा उस समय थोड़ा सा चेतनता रखते हैं।
कहने का मतलब ये है कि हिमाचल में
नहीं नहीं, हिमाचल, हमारे हिमाचल के लोग तो यार, पर ये कि थोड़ा सा ऐसा भी नहीं, उन बाहर के लोगों को भी हम नहीं बोलते। अब देखो जी, अच्छे बुरे लोग तो सब जगह होते हैं।
राइट
अब ये नहीं हम कहेंगे कि जी हिमाचल के तो बहुत ही अच्छे होते हैं।
राइट।
जी
अपकमिंग जो सिंगर्स हैं उनको आप क्या you know वो देना चाहोगे, राय देना चाहोगे? बिकॉज़ आपने जहाँ से आप उठे हो और जो मुकाम आपने हासिल किया है, आप क्या एडवाइस देना चाहोगे?
जी जी। भाई updesh भाई, मैं यही एडवाइस मैं मंच पे भी बोलता हूँ, हर जगह मैं बोलता हूँ कि जब kuldeep sharma गाता था तो उस समय लाइव गाना पड़ता था, कैसेट जब रिकॉर्ड होती थी ना, मानो एक शहनाई वाला बजा रहा है और kuldeep sharma ने बहुत बढ़िया गा दिया और शहनाई वाले से गलती होगी। मैं आपको बताऊं कि एक गाने को रिकॉर्ड करने में पाँच पाँच दिन लगते थे। कश्यप साहब के पास एक एल्बम रिकॉर्ड होता था, आपने उनसे पूछा भी होगा, तो पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन लगते थे एक एल्बम को रिकॉर्ड करने में। तो आप यहां से अंदाजा लगाइए कि जब एक गाने में तीन चार दिन लगेंगे ना, जब वो फाइनल, अ, निखर कर जब आ-, वो गाना आएगा ना, तो वो कितना अच्छा होगा। ठीक है जी। आज क्या है कि आज, अ, स्टूडियो में रिदम बजा है, शहनाई बजी है, सब कुछ बजा है, सिंगर जाएगा अपना फटाफट गाएगा और फटाफट गा के वापस आ जाएगा, गाना वो हिट हो जाता है। और फिर जब वो गाना उसे स्टेज पे गाना है, वो बात लोगों को नहीं मिलेगी। उससे किसका नुकसान हो रहा है? उससे सिंगर यार ये नहीं यार, ये तो यार ये तो बंदा है ही नहीं, वो ये तो जाली है। kuldeep sharma थोड़ी मियाँ मिट्ठू वाली बात हो जाएगी। मुझे बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट मिलते हैं, कुलदीप भाई यार आप जैसे कैसेट्स में गाते हैं, जैसे आप सीडी में सुनते हैं, वैसे ही आपका यार स्टेज पे होता है। तो वही कारण है जो पिछले 27 साल से आज भी चले हुए हैं। कोई ऐसा तो नहीं है कि ये अप्रोच से चले यार, अप्रोच एक साथ चलेगी, 2 साल गाएंगे आप किसी। अब मंडी शिवरात्रि में गा रहा हूँ, 4 साल से लगातार गा रहा हूँ, अगर मेरा एक साल भी कहीं फेल हो जाता प्रोग्राम तो मुझे प्रशासन बुलाता नहीं बुलाता ना जी। तो यही है भाई, मैं नए सिंगर्स को मतलब कि आज चलो आप लाइव का दौर तो नहीं है आज, पर कम से कम आप कोई गाना जब गाते हो तो अच्छे स्टूडियो में गाओ, मेहनत करके गाओ, जो आपका गाना हिट होता है उस पर इतना रियाज करो कि जब आपको वो गाना लोगों के बीच गाना पड़े, मैं नाम नहीं लेना चाहता हूं किसी सिंगर का, बहुत से सिंगरों के बड़े-बड़े हिट गाने हुए, पर वो जब वो, वो लाइव गाते तो उससे क्या हो रहा है कि उनकी मार्केट पे मानो एक बार प्रोग्राम कहीं होता तो बोले नहीं यार उस बंदे को नहीं बुलाना, वो उसका गलती नहीं है वो बेचारे की, उस सिंगर की गलती नहीं है। वो गलती कहाँ होगी? गलती ये होगी कि वो जो स्टूडियो वाले ने जो माहौल बनाया, जो रिदम डाली, जो उसमें रिवर्ब डाला, जो उससे गवाया, और वहां तो गवा दिया, और स्टेज पे क्या करेगा, बस यही। और बाकी हर मंच से यही देता हूं भाई कि kuldeep sharma ने तो वो खमियाजा भुगता कि मैं नशे की चपेट में था, और सबसे बड़ा दुश्मन जो आज की डेट में जो कलाकार का है वो है यही नशा। तो मैं चाहता हूँ कि नशों से दूर रहे। आज मुझे पूरे 24 साल हो गए, मैं किसी भी प्रकार का नशा नहीं करता हूँ। हर मंच पे यही कहता हूँ कि नशा मुक्त हिमाचल बनाएंगे, नशा मुक्त देश बनाएंगे। तो मैं यही निवेदन करता हूँ, क्योंकि मैं अब अगर अपनी बात करूँ तो उस समय जब मैं आ, हमारे हमने तो यही, मैंने तो ज़्यादा ज़्यादा एक दो सूटा पिया होगा कभी उस समय और या शराब पी। आज तो updesh भाई ऐसे नशे हैं कि आप 3 साल कर लो तो आदमी गया। बहुत सी घटनाएं ऐसी, मैं अपने अभी रिश्तेदारी की बात करूंगा कि मेरे रिश्तेदारी में एक दो घटनाएं ऐसी घटी कि बच्चे बहुत छोटी उम्र में इस नशे की वजह से चले गए।
बहुत माहौल ख़राब हो रखा है हिमाचल के अंदर भी इस चीज़ के ऊपर।
जी जी जी
हिमाचल ने इतना कुछ दिया है आपको, राइट?
जी
हिमाचल के लोगों ने इतना कुछ दिया है, आपने हिमाचल को बहुत कुछ दिया है। हिमाचल के लिए कोई गाना?
बिल्कुल महाराज, मैं हिमाचल के लिए तो हमेशा जब भी मैं मंच पे चढ़ता हूँ तो पहले मैं सतगुरु वंदना करता हूँ, उसके बाद फिर मेरा हिमाचल का ही गाना होता है। लगा ढोलो राठमका मेरा हिमाचल बड़ा बांका हो, लगा ढोलो राठमका मेरा हिमाचल बड़ा बांका, बड़े मेहनती मानुआ एतिरे भगवान किसान, पैदा करू हमें सियो सब्जी खा हिंदुस्तान हो, हाय हाय लगा ढोलो राढमका मेरा हिमाचल बड़ा बांका। और हिमाचल के लिए यही कहूंगा, जिंदगी में ये तो नहीं पता कि जब हम इस दुनिया से चले जाएंगे क्या बनेंगे क्या नहीं बनेंगे, या इंसान बनेंगे या मुक्त हो जाएंगे, वो तो हमारे कर्मों पे डिपेंड करेगा updesh भाई। क्योंकि ये बोलते हैं ना कि मौत और जिंदगी इस परमात्मा के हाथ में है। जो कोई आता है वो भी इसी की कृपा से आता है और जो जाता है वो भी इसी के आशीर्वाद से जाता है। पर जिंदगी में अगर इंसान के रूप में मुझे जिंदगी में दोबारा से जन्म मिलता है तो मुझे मेरे प्रभु हे परमात्मा मुझे मेरे खूबसूरत हिमाचल प्रदेश में ही पैदा करना और मुझे कलाकार ही बनाना।
क्या बात है, क्या बात है। उससे पहले मैं बोलूं, रोंगटे खड़े कर दिए थे इस वाले गाने ने। तो कौन से काले पे पहुंच जाते हो आप? पहले तो ये बताओ कौन से वाले ऊपर तक कहाँ तक जाते हो आप?
पता नहीं, इसके बारे में भी यही कहूँगा भाई मैं कि मुझे संगीत का एबीसी नहीं आता है। हारमोनियम जब मेरे पास कोई लेके आता है तो मुझे उससे फोबिया है, क्योंकि मुझे स्केल पकड़ना भी नहीं आता है। तो मैं वही बात करूंगा कि कृष्णलाल सहगल जी ने मुझे यही कहा कि बेटा आप गॉड गिफ्टेड है, जैसे आप मुझे बोल रहे हो कि रोंगटे खड़े हो गए, तो मुझे तो भाई इसके बारे में पता। अब जो आता है अंदर से, जो सीधा गाता हूँ, जब मैं स्टेज पे चला जाता हूँ तो मतलब ये कृपा है परमात्मा की, जहाँ से शुरू कर दिया फिर वो गा देता हूँ।
कुलदीप जी, क्यूरोसिटी है, ये जो आपके नाम के आगे लगा है nati King, इसका कुछ
देखो जी उपदेश भाई, मैं सबसे पहले 2003 में हिमाचल उत्सव में परफॉर्म कर रहा था।
ये सोलन?
सोलन वाला हिमाचल उत्सव आपका बहुत बड़ा इवेंट होता है यहाँ पे।
डायनामिक युवा मंडल,
हाँ जी हाँ जी बिल्कुल, मुकेश जी, पंकज जी, कीर्ति जी ये करवाते हैं।
कीर्ति कौशल।
हाँ जी, तो मतलब मैं परफॉर्म कर रहा था तो मेरा आपको पता है अंदाज की बीच में पहाड़ी, बीच में हिंदी, जैसे मैं गाना, मेरे कुछ गाने ऐसे, गौरी गम है तेरे दीवाने, तू माने या ना माने, तेरी प्यारी चाल देख के हुआ बुरा हाल देख के। तो बहुत से गाने मैंने ऐसे हिंदी में गाए, तो बीच में मैं फिल्मी गाना गा देता, और मेरे सामने वाली खिड़की में एक चांद सा टुक, तो ये गाना शुरू किया। तो इतने झूमे यहाँ पे लोग, इतना हिट वो प्रोग्राम हुआ 2003 में। तो यहाँ से मुझे सबसे पहले रिमिक्स किंग लिखना शुरू किया। सच बताऊं मैं ईमानदारी से, मुझे तो रिमिक्स किंग के बारे में भी पता नहीं था कि रिमिक्स किंग क्या होता है यार। वो मीडिया ने वो बड़ी बड़ी फोटो लगा दी। 2003 में रिमिक्स किंग लिखना शुरू किया, पर जो 2004 का जो पंपलेट इन्होंने बनाया उसमें मेरे नाम के नीचे लिख दिया रिमिक्स किंग कुलदीप शर्मा। बीच में फिर उस रिमिक्स किंग से ऐसा हो गया कि पूरे फिर नाटी किंग भी लिखना शुरू कर दिया। बाद में इस बारे में बहुत ही उस उन उस उन चीज़ों में हम नहीं जाएंगे कि कि नहीं यार, कुछ लोग बोलते हैं कि यार ये खुद लिखते हैं नाटी किंग। यार मैं सच बताऊं, मैं 2003 में क्या था, मेरी उम्र कितनी रही होगी, मुझे क्या पता था रिमिक्स किंग। मैं अपने परमात्मा को हाजिर नाजिर मान के इनकी सौगंध खा के कहता हूं कि मुझे 2003 में मीडिया ने सबसे पहले रिमिक्स किंग लिखना शुरू किया, फिर और लोगों ने आगे नाटी किंग लिखना शुरू कर दिया, तो फिर वो वहां से भाई वो दौर शुरू हुआ। तो मतलब ये मैं अपने ऊपर कृपा मानता हूं कि लोग, और फिर आज बहुत से लोग कहते हैं कि नहीं कुलदीप भाई वाकई जब भी रिसर्च करते हैं तो नाटी किंग आप ही निकलते हो। मैंने बोला यार भाई ये कृपा है, किंग कोई नहीं है जिंदगी में, किंग एक ही है सबका, पूरी दुनिया का वो परमात्मा है जो सबको हमें बोलना। अब मानो ऊपर वाला किंग अगर कहीं स्विच काट दे तो आप स्टेज पे आप मुर्दे हैं, क्या है, क्या गाएंगे आप, माइक का शोर रहेगा, आप एक स्विच काटना है उसने, बस वो किंग बनाने वाला यही है, ये मेरा परमात्मा यही किंग बना के रखेगा। जब तक उपदेश भाई इसके हाथ की कठपुतली समझ के इस दुनिया में चलता रहूंगा तो फिर वो आ, किंग रहूंगा। जब सोचूंगा कि कुलदीप शर्मा यार इतनी ऊंची स्केल में गाता है, रोंगटे खड़े कर देता है लोगों के, जब आप बोल रहे जैसे, तो फिर वो बोलते ना कि स्टेज पे जब गाऊंगा तो माइक का शोर होगा, कुछ नहीं होगा, फिर ये बात नहीं होगी। क्योंकि जो एक अंदर से जो ये परमात्मा खुद निकालता है ना अंदर से, जब ये गा रहा होता है ना अंदर से, तो फिर वो रोंगटे खड़े होते हैं। जब कुलदीप शर्मा गाएगा तो फिर वो ये मजा नहीं आएगा।
बहुत ही बढ़िया, बहुत ही बढ़िया। एक दो गाने आप नॉर्मल सुना दीजिए अपने हिसाब, अपने मन मुताबिक। अब आप
हाँ बिल्कुल जी, एक गाना वो जो बहुत बड़ा गाना है, सुरेंद्र दांगी ने इस गाने को लिखा है और राजीव नेगी ने इसका म्यूजिक किया है। रंग रूप तेरा बड़ा प्यारा, रंग रूप तेरा बड़ा प्यारा, हो शिल्पा शिमले वाली कबे होना मिलना हमारा हो शिल्पा शिमले वाली छन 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 को पैरारी पाएलो, लिउरी अखुटी कर गोई खाएलो, तेरा मुख्य हसना बतेरा हो शिल्पा शिमले वाली। तो ये गाना और है जो कि हमारी सुनंदा शर्मा जी जो पंजाबी सिंगर, उनको भी बहुत पसंद ये गाना आया था।
दरोगा जी।
हाँ बिल्कुल, दरोगा जी गाता हूँ। हाँ दरोगा जी इना छोरुआ नू समझाई, आंदे जांदे सिटी मार दे। हो दिन था पहला सत छोटा भाई, हो रही थी कपड़ों की धुलाई, इन छोरुए जो सिटी बजाई, हाँ दरोगा जी इनकी करो पिटाई, आंदे जांदे सिटी मार दे।
क्या बात है कुलदीप भाई, कुल बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
Thank you,
आप यहाँ पहली बात तो यहाँ आए और इतनी इतनी ऑनेस्टली आपने इतनी सारी चीज़ें बताई हमें और आपके बारे में जानने को मिला।
thank you, thank you, thank you.
बहुत ही अच्छा लगा आपसे मिलके। आई होप आपको अच्छा लगा होगा।
बहुत अच्छा लगा। बस यही मैं थोड़ी सी गुरु जी की बात करूंगा एंड में कि आ, हमारे में एक विवेक शौक जी का नाम आपने सुना होगा। जैसे आपने बोला कि कुलदीप भाई आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा, तो हमारे गुरु भाई होते थे, एक्टर बहुत बड़े थे, गदर फिल्म में जिन्होंने दरमियाना का रोल किया था, विवेक शौक जी, वो गुरु भाई थे हमारे।
ओके।
तो उनसे किसी ने पूछ लिया कि इंटरव्यू ऐसे चल रहा था उनका, जैसे आप मेरा इंटरव्यू ले रहे वैसे इंटरव्यू ले रहे थे। तो उन्होंने बोला कि विवेक जी आपसे मिलके बहुत अच्छा लगा। तो विवेक जी ने बोला जी अच्छा, सच को बहुत अच्छा लगा। तो उन्होंने क्वेश्चन कर दिया, जो आपको पता है कि आप लोगों बड़े जादूगर होते हैं, आप जो मीडिया वाले, जो आप जो रिपोर्टर होते हैं, जो रिपोर्ट लेते हैं, बड़े शब्दों के जादूगर होते हैं आप। तो उन्होंने पूछा कि आप यार एक मिशन से जुड़े हैं, आप इतने बिजी रहते हैं, आप इतनी कॉमेडी करते हैं, इतनी फिल्में बनते हैं, बोलते हैं आप यार अपने मिशन के लिए कैसे टाइम निकालते हो, आप अपने गुरु के लिए कैसे टाइम निकालते हो, आप अपने मिशन का प्रचार कैसे करते हो। तो उन्होंने कहा कि बस मुझे प्रचार करने की जरूरत नहीं होती। बोलते आपने ये कहा ना, सच बताना मुझे आपने कि आपको मुझसे मिलके सच को अच्छा लगा। तो बोलते मेरा गुरु सिर्फ मुझसे यही चाहता है कि जहां जहां भी मैं दुनिया में जाऊं, मुझे मुझसे मिलके सबको अच्छा लगे, तो मेरे गुरु का, मेरे मिशन का प्रचार हो जाता है। कोई मुझे ऐसा ना कहे कि नहीं यार मैं विवेक से मिला या kuldeep sharma से मैं मिल रहा हूँ, यार गाता तो बढ़िया है पर वो इंसान अच्छा नहीं है।
इंसान अच्छा नहीं है।
और यही कहूँगा, आज हम मेरे से बहुत सारे क्वेश्चन करते हैं लोग, मेरा बेटा भी बहुत अच्छा गाता है कि कुलदीप, कुलदीप भाई यार इसको आप सिंगर बनाओगे कि आप इसको क्या बनाना चाहते हो? नहीं यार अभी सिंगर मत बनाओ, इसको कुछ और फील्ड में डालो, इसको कुछ अच्छा बनाओ। मैंने उनसे यही कहता हूँ और सबसे यही कहता हूँ आपके चैनल के माध्यम से, कि updesh भाई, जिंदगी में हम कुछ भी बने, सबसे पहले अच्छे इंसान बने। अच्छा इंसान है वो चाहे कलाकार बनेगा, चाहे डॉक्टर बनेगा, चाहे इंजीनियर बनेगा, किसी भी क्षेत्र में, चाहे नेता बनेगा, चाहे अभिनेता बनेगा, जितना बड़ा नाम उतना बड़े वो फिर काम करेगा। अगर जितना बड़ा नाम बनेगा, अगर वो इंसान अच्छा नहीं होगा तो वो हमारे समाज में गंदगी ही फैलाएगा। सबसे बड़ा, अगर हम अपने बच्चों के लिए भी अरदास करते हैं, मैं तो अपनी बात करता हूँ भाई, मैं तो परमात्मा से दिन रात यही अरदास करता हूँ मेरे प्रभु कि मेरा बच्चा कुछ भी बने मुबारक है, पर वो सबसे पहले एक अच्छा इंसान बने। और यही मैं मैसेज देना चाहता हूँ आपके माध्यम से updesh भाई कि जिंदगी में हम कुछ भी बने, बस सबसे पहले इंसान बन जाए। एक बात मुझे याद आ रही है कि हम चांद तक पहुंच गए हैं, पर हमें ज़मीन पे अच्छे से चलना अभी तक नहीं आया। चांद की तो बात की बात है, पहले हमें इस ज़मीन पे भी अच्छे से चलना आ जाए, बस हम अच्छे इंसान बन जाए, उसके बाद सब कुछ फिर मुबारक है।
क्या बात, thank you so much.
Thank you ji.
The Himachali Podcast.